Hi friends, very good morning to all of you guys. कैसे हैं आप सभी लोग? मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि सभी लोग बढ़िया होंगे। चलिए आप लोगों का फिर से स्वागत है अपने इस प्रोग्राम में Current Affairs के, जहां रोजाना हम लोग आठ बजे रात को बात करते हैं किसके, Current Affairs के ऊपर। रोजाना सुबह आठ बजे हम लोग बात करते हैं Current Affairs के ऊपर। एक मिनट जरा मुझे बताइएगा वॉइस क्लियर है? So it's a time to dis so अभी हम लोग रोजाना बात करते हैं Current Affairs के ऊपर। अभी भी आज भी हम लोग बात करेंगे, कुछ इंपॉर्टेंट news हैं जिसको हम लोग को कवर अप करना है। गाइस एक बार फटाफट एक काम करें, क्लास को प्लीज लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। एंड जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज प्लीज do subscribe. ठीक है, चलिए आप लोग प्लीज लाइक और शेयर करें, तब तक मैं थोड़ी सी जानकारी आपको दे दूं। ये देखिए, देखिए अपने पास कुछ ये प्लस के बैच कोर्सेस आ रहे हैं, प्लस बैच कोर्सेस हैं गवर्नेंस का एंड पोस्ट इंडिपेंडेंस इंडिया का, governance and post independence India का, ठीक है ना। प्लस बैच कोर्सेस हैं governance and post independence India के, इनको आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा छोटी सी जानकारी मेरे बारे में है, it's a brief introduction about me, ये आप देख लें। एंड ये टेलीग्राम ग्रुप है, इसे ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा, ज्वाइन जरूर कर लीजिए, ठीक है ना। सो ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा, राइट सर एंड मैम्स। ये अपनी रोजाना क्लासेस होती हैं सुबह यूट्यूब पे आठ बजे, चार बजे और शाम के नौ बजे तक। और ये Unacademy के ऐप पे ये अपना टेस्ट सीरीज चलता है, श्योर शॉट फॉर प्रीलिम्स 2021, इसे भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं यूजिंग my code Pawan ten, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है, ठीक है। इसके अलावा आप देखेंगे यहाँ पर थर्टी जून को कई बैचेस शुरू है, थर्टीथ जून को कई बैचेस शुरू हो रहे हैं, ठीक है। इंग्लिश हिंदी सारे मीडियम में आप इनको ज्वाइन कर सकते हैं using the codes plus Uniconic, ठीक है ना। पर्सनलाइज गाइड, यहाँ पर लाइव क्लासेस मिलेंगी, स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज होगा, वीकली टेस्ट होगा, अनलिमिटेड एक्सेस। और आइकॉनिक में आपके पास पर्सनलाइज गाइडेंस होगा, टेस्ट एनालिसिस होगा, expert guidelines, study material, study planner, इन सारी चीजों को आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं using this code Pawan ten. Pawan ten का कोड अप्लाई करके आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं, राइट। इवन आप जीएस के लिए भी जा सकते हैं। जीएस के लिए देखिएगा, अगर मान लें कि आप ये प्लस के लिए जाना चाह रहे हैं तो चौबीस महीने का यानी कि दो साल का बहत्तर हज़ार रुपये का है। अगर पवन टेन का कोड अप्लाई करेंगे जो कि मेरा कोड है, तो ये कोर्स आपको पड़ेगा चौंसठ हज़ार आठ सौ रुपये का, sixty four thousand eight hundred rupees का। इसी तरीके से आइकॉनिक में अगर आते हैं तो आपका दो साल का है एक लाख पंद्रह हज़ार सात सौ पचास रुपये का। After using this Pawan ten code you will get ten percent discount, जो कि आपका एक लाख चार हज़ार एक सौ पचहत्तर रुपये का बनेगा। तो you can go for that. And आपके पास अपॉर्चुनिटी होगा इंडिया के बेस्ट एडुकेटर के साथ पढ़ाई करने का, ठीक है। एंड आज का आपके लिए जो कोट है वो क्या है, देखिए सबसे बड़ी बात है कि हर कोई चाहता है कि साइन करे। हर कोई साइन का मतलब है कि लाइफ में हर कोई चाहता है कि सब, सब कुछ अचीव कर ले, everything you should have, you should glitter like like a gold, ठीक है। आप गोल्ड की तरीके से चमकना चाहते हैं, so you want to shine, shine yourself, ठीक है ना। आप शाइन करना चाहते हैं, ठीक है। But if you want to be a shine like a sun, अगर आपको लगता है कि सन की तरीके से आप शाइन करना चाहते हैं, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, you will have to burn first, burn like a sun, ठीक है ना। सन की तरीके से आपको जलना पड़ेगा, यानी कठोर तपस्या करनी पड़ेगी, परिश्रम करना पड़ेगा, and then only you could shine, then only you could shine. This is a quote by great our president doctor Abdul Kalam, Abul Kalam Azad साहब, अबुल कलाम, डॉक्टर अबुल कलाम।
If you want to shine like a sun, first burn like a sun, ठीक है, राइट सर सन मैम। चलिए, सो एपीजे अब्दुल कलाम साहब, good morning to all of you guys. So if you want to shine like a sun, first burn like a sun. मैं थोड़ी देर इसको रखना चाहूंगा ताकि ये आपके लिए मोटिवेशन का काम कर सके, ठीक है ना। So read this word, this is not simple, these word, these are not the lines, not the, not for the few lines, rather it's a great message to all of you. If you want to sun like shine like a sun, first burn like a sun, ठीक है। सपने हर कोई देखता है, लेकिन सपनों को साकार करने के लिए काफी मेहनत करनी पड़ती है, and you will, you should work for that, you should strive for that. आपको इसके लिए प्रयास करना चाहिए, ठीक है। चलिए आज ये पहला टॉपिक देखते हैं कि आज हमारा टॉपिक क्या है, जो कि कुछ दिन पहले भी हम लोगों ने कवर अप किया था और मैंने आपको बताया ना कि नोट्स कैसे बनाना है। नोट्स आपको मैंने बताया था कि आप अपने पेपर को तीन फोल्ड में बांट करें, जिसमें टू थर्ड पे आप नोट्स बनाए, वन थर्ड को आप फ्री रखें, ठीक है। मैंने कहा था कि हमेशा कुछ चीजें आती रहती हैं। अभी कुछ दिन पहले भी हमने क्या किया था, यहाँ पर मैं बात करी थी कि एफडीआई के बारे में, India among the best performance in attracting FDI. इसमें कुछ नई चीजें आई हैं जो हमारे काम की हो सकती हैं, इसलिए हमें इसे भी कोट करना पड़ेगा, इसे हमें मेंशन करना पड़ेगा, ठीक है। अभी देखते हैं कि क्या क्या है इसमें। India among the best performers in attracting FDI in FDI, ठीक है। एफडीआई को अट्रैक्ट करने में इंडिया क्या है, one of the best performer रहा हुआ है, बेस्ट परफॉर्मर है। अब देखिए क्या है, अंकटाड ने जो अपनी रिपोर्ट जारी करी है, अंकटाड, अंकटाड ने जो रिपोर्ट अपनी जारी करी है, यानी कि United Nations Conference on Trade and Development, ठीक है ना, उसमें India is among the countries, India जो है उसमें से क्या है, अमंग द कंट्रीज है, India is among the countries that witness a positive growth rate in FDI equity inflow in 2020, ठीक है ना, कंपेयर टू 2019। यानी अगर हम लोग बात करें 2019 की तुलना में 2020 में, तो पॉजिटिव ग्रोथ रेट आपको दिखाई देता है कि इसमें witness a positive growth rate, ठीक है। While major economies like US, Singapore, Germany, Brazil, Canada, UAE have seen a negative trend, जबकि कई बड़े राष्ट्र हैं जैसे अमेरिका है, सिंगापुर है, जर्मनी है, ब्राजील है, कनाडा है, यूएई है, यहाँ पर देखेंगे क्या कि यहाँ पर निगेटिव ग्रोथ देखने को मिला है। So major company, uh, economies like US, Singapore witness, Germany, Brazil, Canada, UAE negative trend, जबकि इंडिया में ये ज्यादा रहा है कि इंडिया में अगर देखेंगे तो 2020 में आप देखेंगे 25% का ग्रोथ ज्यादा दिख रहा है आपका एज कंपेयर टू 2019। यानी 2019 की तुलना में अगर हम 2020 को देखें तो जो एफडीआई को अट्रैक्ट करना किया गया है भारत में, वो पिछले वर्ष की तुलना में 25% ज्यादा रहा है, 25% ज्यादा रहा हुआ है, 25% ज्यादा रहा है, ठीक है। So that is the growth of 25% in 2000 as compared to the India has seen a growth of 25% in 2020 as compared to the 2019, ठीक है। इंडिया जो है रैंक कर रहा है फिफ्थ लार्जेस्ट रेसिपिएंट है इफ एफडीआई फ्लो में इन द वर्ल्ड इन 2020। ये fifth largest, India is the fifth largest recipient है पूरे 2020 में, जो कि कोविड काल का चल रहा था, inflow in the world in the 2029।
It comes up, ये उस समय हो रहा है जब आपका यहाँ ग्लोबल एफडीआई हो रहा है, जब हमारे यहाँ भी देखेंगे पूरी तरीके से पूरी दुनिया है वो कोविड हिट है, कोविड से हिट पड़ा हुआ है, ठीक है ना, कोविड हिट्स पड़ा और पूरी जो वैश्विक जो अर्थव्यवस्था है उसमें डिक्लाइन आपको दिख रहा है 2020 में डिक्लाइन जो है 1 ट्रिलियन है इन 2021 फ्रॉम 1.5 ट्रिलियन यूएस डॉलर से, ठीक है ना। यानी कि यहाँ देखेंगे लगभग लगभग आधे ट्रिलियन डॉलर का यहाँ पर नुकसान दिखाई देता है। उसके बावजूद भी इंडिया में जो एफडीआई का इनफ्लो है वो पिछले वर्ष की तुलना में ज्यादा रहा है। अब रहा कि ये क्यों रहा है, इसके पीछे कारण क्या है? तो सरकारें अपनी पीठ थपथपाने का काम जरूर करती हैं। सरकार ने फिर से अपना यहाँ पीठ थपथपाया है और सरकार ने बताया है कि ये सारी जो चीजें हैं वो एफडीआई जो इंक्रीज हुआ है उसके पीछे हमारी सुधार की नीति रही है। हमारे जो कुछ ऐसे मेजर्स लिए हैं हमने, सरकार ने ऐसे मेजर्स लिए हैं, उसकी वजह से ये एफडीआई का अट्रैक्शन हुआ है। तो साहब वो कौन से मेजर्स हैं ये हमें जानना चाहिए और ये हमें इसके ऊपर बात भी करना चाहिए। कभी भी अगर एग्जामिनेशन में अगर आए कि विदेशी प्रत्यक्ष निवेश के ऊपर में आपको लिखना है, टिप्पणी करना है या कुछ भी लिखना है, तो आप ये बताएंगे सरकार के प्रयास हैं जिसकी वजह से 2020 में 2019 की तुलना में हमारे पास प्रत्यक्ष विदेशी निवेश कहीं ज्यादा रहा है, बल्कि 25% ज्यादा रहा है, 25% ज्यादा रहा है, जबकि पूरी तरीके से दुनिया जो कोविड नाइनटीन जो है सो अभी हिट है, ठीक है। तो व्हाट आर दोज मेजर्स? तो रिफॉर्म्स इन द एफडीआई, यानी अभी जब देखेंगे कि जो एफडीआई में विदेशी प्रत्यक्ष निवेश में जो सुधार किए गए, ठीक है ना, जो पॉलिसी है उसमें जो सुधार किए गए, measures taken by the government on the front of investment facilitation, facilitation and ease of doing business have resulted an increase in FDI inflow in the country, ठीक है ना, in the government of front of investment facilities, ठीक है। तो अभी सरकार ने क्या किया कि जो निवेश है उसके लिए सुधार के लिए उन्होंने कुछ सुधार किए and ease of doing business किया है, ठीक है ना। एज ऑफ डूइंग बिजनेस, आप जानते हैं कि एज ऑफ डूइंग बिजनेस में एक ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट करना है, ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट करना है जो कि क्या कर सके आपके लिए जो है <clears throat> आप बिजनेस करना आपके लिए इजी कर सके। सो, जितने भी बॉटल नेक्स है उन सभी को यहाँ से अभी हटा दिया गया है। बहुत सारे जो लॉज थे उन सभी जगह से लॉ को सिंप्लीफाई कर दिया गया है, आपके सिंगल विंडो ऑपरेशंस कर दिया गया है। So there is a lots of thing जहां पर आप देखेंगे कि बहुत सारा क्लियरेंस लेने की जरूरत नहीं है और इंडिया जो है एक एज ऑफ डूइंग बिजनेस करने का एक प्लेस है, it is a right place, ठीक है। So reforms in FDI policy and ease of doing, uh, जो है बिजनेस, इन दोनों ने क्या है कि जो इन्वेस्टमेंट है उसको अट्रैक्ट करने का काम किया है। So these are the government initiative जिसकी वजह से हम देखेंगे क्या कि इंक्रीज इन एफडीआई हो रहा है, ठीक है। ये आपको, आपको ध्यान में रखना होगा, that is very important for paper 3, uh, economy के लिए। Top countries with the FDI, highest FDI equity inflow में सबसे ऊपर कौन कौन सा राष्ट्र है इसके बारे में बात करें तो सबसे ऊपर देखेंगे मॉरिशस आता है, टॉप इन्वेस्टिंग कंट्री, ठीक है ना, with 25% equity inflow in April according to data shared by the government. जो सबसे ज्यादा पैसा हमारे पास इन अप्रैल आया है दैट इज कॉल्ड मॉरिशस से, मॉरिशस से आया है सबसे ज्यादा जो इन्वेस्टमेंट है दैट इज फ्रॉम मॉरिशस, ठीक है ना, मॉरिशस से ये दिखाई दे रहा है। So this is the one thing. Mauritius के बाद देखेंगे कि it is followed by Singapore, followed by Singapore, followed by Singapore, which continues to be one of the top sources of FDI for India with 21% inflow, ठीक है ना। सो मॉरिशस से 24% टोटल का टोटल आया हमारे पास, टोटल जितना भी इनफ्लो हुआ है, टोटल अमाउंट जो हुआ है उसका जो 24% जो है हमारे पास मॉरिशस आता है। एंड देन इंडिया में जो इनफ्लो होता है एफडीआई का वो होता है सिंगापुर से 21% और जापान से थर्ड में आता है, जापान से थर्ड में आता है दैट इज 11%। ये क्या है? 11% है, ग्यारह फीसदी एफडीआई इनफ्लो है Japan. So this is Mauritius, Singapore and Japan. Please note it down, ये आपके लास्ट वाले वीडियोस में नहीं आपके पास होगा, तो ये डेटा को ध्यान में रख लीजिएगा। दैट इज मॉरिशस सबसे ज्यादा 24%, then followed by Singapore, India में इन्वेस्टमेंट 21% एंड देन जापान में है that is from 11%। Top states with highest FDI equity inflow. अब अगर हम लोग बात करें तो हमारे देश के अंतर्गत किन राज्यों में सबसे ज्यादा फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आया है उसके बारे में भी थोड़ी सी चर्चा कर लें हम लोग, ठीक है ना। तो इंडिया में अगर हम लोग बात करें जो रेसिपिएंट स्टेट्स है जहां पर सबसे ज्यादा आया है वो है कर्नाटका में एंड देन महाराष्ट्र में। कर्नाटका में जो कि टोटल इन्वेस्टमेंट का एफडीआई का 31% अट्रैक्ट कर रहा है, एंड देन आपके पास आता है महाराष्ट्र में जो कि 19% अट्रैक्ट कर रहा है, एंड देन हमारे दिल्ली में आ रहा है, दिल्ली में जो कि 15% तक अट्रैक्ट कर रहा है, 15% अट्रैक्ट कर रहा है, ठीक है। टिल अब ड्यूरिंग देखें अप्रैल 2021 में, ठीक है। सो स्टेट्स में सबसे ज्यादा जो आपके पास इन्वेस्टमेंट आ रहा है that is from Karnataka and then आपके पास महाराष्ट्र एंड देन दिल्ली। अगर हम लोग परसेंटेज में बात करें तो कर्नाटका में 31%, महाराष्ट्र में 19% एंड दिल्ली में 15% आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है ना। सो यही कुल मिलाकर के आप देखेंगे कि लगभग 65%, जो है सो आपके पास 65% तो यही होता है, 31% आपका कर्नाटका, महाराष्ट्र 19%, तो ये मिला के आपके कितने हो गए दैट इज कॉल्ड 50%, और दिल्ली में 15% यानी कि 65%, यानी कि जो 65% एफडीआई का इनफ्लो हो रहा है वो तीन स्टेट्स में ही हो रहा है, कर्नाटका, महाराष्ट्र एंड दिल्ली के अंतर्गत, ठीक है। चलिए आप देखिए जो सबसे ज्यादा इन्वेस्टमेंट सेक्टोरल वाइज अगर हम बात करें, सेक्टोरल वाइज आपने रीजन में देख लिया सबसे ज्यादा इन्वेस्टमेंट कहाँ हुआ, किस स्टेट में हुआ। अब हमें सेक्टोरल एनालिसिस भी कर लेना चाहिए कि किस सेक्टर में इन्वेस्टमेंट कितना ज्यादा हुआ। इसी पीरियड में अगर हम लोग बात करें, इसी फाइनेंशियल ईयर में अगर हम लोग बात करें 2020 और 21 में, तो देखेंगे जो कंप्यूटर सॉफ्टवेयर है ना और हार्डवेयर है, इसमें सबसे ज्यादा इन्वेस्टमेंट होता है अप्रैल में, अकाउंटिंग फॉर अबाउट 24%, ठीक है ना, of the total FDI equity inflow. सबसे ज्यादा आपके पास कहाँ होगा, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर एंड हार्डवेयर दोनों मिलाकर। इट्स नॉट अबाउट ओनली सॉफ्टवेयर बल्कि इंक्लूडिंग हार्डवेयर, इंक्लूडिंग हार्डवेयर। यहां पर आप देखेंगे कि जो इन्वेस्टमेंट है एफडीआई है वो सबसे ज्यादा हुआ, दैट इज 24%। इसके बाद अगर हम लोग बात करें तो सर्विस सेक्टर में आप देखेंगे 23% है। So first is your computer software and hardware and then 23% आपको देखने को मिलेगा, that is in the service sector. This is your second, second, second service sector, ठीक है। एंड थर्ड हम देखते क्या है कि हमारे पास है एजुकेशन सेक्टर, जहां पर 8% देखने को मिलता है। Next is your education sector, जहां आप देखेंगे कि 8% आपको एफडीआई देखता है, देखने को मिलता है, ठीक है। सो हमने देख लिया first is your computer software and hardware 24%, then is service sector 8% and then is, uh, sorry 23% and then is education sector 8%। तो ये डेटा को प्लीज ध्यान में रखिएगा, that is again very important for you guys, ठीक है ना। So good morning everyone. So financial 2020-21 में आपने देख लिया computer software and hardware number 1 24%, number 2 service sector 23% and then is your education sector 8%। So these are the data जो कि आपको प्लीज ध्यान में रखना चाहिए। अभी देखते क्या है कि इंडिया में जो टोटल इनफ्लो हुआ है, जो टोटल इनफ्लो हुआ है 2020 और 21 के दौरान, जो हाईएस्ट एवर अभी तक का एफडीआई रहा है अभी तक का सबसे ज्यादा एफडीआई रहा है, that is 81.72 billion US dollar. 81.72 billion US dollar का इनफ्लो हुआ है इंडिया में, जो हाईएस्ट एवर रहा है इंडिया में, जो अभी तक का ये हाईएस्ट रहा है 2020 और 21 में, ठीक है। अगर हम लोग बात करें कि पिछले वर्ष की तुलना में 2019 और 20 की तुलना में बात करें तो 2019-20 में जो टोटल एफडीआई इनफ्लो हुआ है 2019-20 में, that was only 74.39 billion US dollar. अभी ये 81.72 रहा है, 81.72% यानी eighty, uh, 81.72 billion, not percent, billion US dollar रहा है, that is the billion US dollar, ठीक है, 81.72 बिलियन यूएस डॉलर। तो ये याद रखेंगे, that is the अभी तक का हाईएस्ट रहा हुआ है इन फाइनेंशियल ईयर। चलिए ये बातें हो गई। अब एक दूसरा सवाल है, जो अभी दूसरा टॉपिक है जो हमें बात करना है, हमारे पास है टॉयकाथन 2021। टॉयकाथन क्या है? जैसे हैकाथन होता है ना, हैकाथन में हम प्रमोट चीजों को करने हैं, करते हैं। देखिए टॉयकाथन का मतलब क्या है, I am just telling you one thing, first I am going to brief you, and ये आप जान लें कि शायद ये सवाल आपके एग्जामिनेशन में मेंस में आपको देखने को मिल सकता है। There is a great possibility for that. Hackathon के मॉडल पर टॉयकाथन हमारे पास आया है। कारण क्या है, अभी मैं बात करूंगा यहाँ पर मैं, कारण क्या है? कारण यह है कि इंडिया की एक बहुत जबरदस्त संस्कृति रही थी, संस्कृति है खेलने की, खेलने की, कूदने की, हमारे पास संस्कृति उत्साह मनाने, उल्लास मनाने की है। और हम लोग के पास एक परंपरा रही थी कि हमारे जितने भी जो भी जो काम करने वाले लोग हैं, चाहे वो, अ, कारपेंटर्स हों या कोई भी हो, तो हमारे यहाँ अपने खिलौने बनाने की परंपरा रही थी। एक ज़माना था जब हम लोग छोटे हुआ करते थे तो काफ़ी ज़्यादा खिलौने हमारे हुआ करते थे, हमारे देश के बने हुए खा-, के समान हुआ करते थे। लेकिन आज की तारीख में हम देखेंगे क्या कि हमारे यहाँ जो मोर देन 85%, 80 टू 85%, हालांकि प्रधानमंत्री ने 80% कहा है, लेकिन 80 टू 85% जो हमारे यहाँ आप देखेंगे क्या आता है, जो टॉयज है वो बाहर से इंपोर्ट किया जा रहा है, इंपोर्ट किया जा रहा है। This is the one thing. तो इससे क्या होगा कि 80 टू 85% अगर हम इंपोर्ट कर रहे हैं, बाहर से इंपोर्ट कर रहे हैं, तो आपका जो सबसे बड़ा फॉरेन रिजर्व इतने ज्यादा अमाउंट में बाहर इनफ्लो हो रहा है, जिसको कि हम देश में रोक सकते हैं और इसे बल्कि कमा भी सकते हैं। यानी कि हम अगर अपने टॉय इंडस्ट्री को अगर हम लोग प्रमोट, प्रमोट करें तो जो फॉरेक्स हमारा है, जो कि 80 टू 85% का हमें बाहर भेजना पड़ रहा है टॉयज को लेकर के, टॉयज के ऊपर का, उसको हम घर में ही रोक सकते हैं और साथ ही इसको रीइन्वेस्ट हम जो यहाँ पर अपने को प्रमोट करके हम जॉब अपॉर्चुनिटी भी क्रिएट कर सकते हैं और सरप्लस प्रोड्यूस करके इसे मार्केट में भी हम लोग बाहर भेज सकते हैं। This is the one thing. दूसरा क्या है कि आज की तारीख में जितने भी टॉयज हैं या गेमिंग है, not only toys बल्कि गेमिंग एज वेल, आप देखें क्या कि जो बाहर से इन्फ्लुएंस हमारे पास आ रहा है, हमारी अपनी संस्कृति जो हमारी संस्कृति से मैच नहीं कर रहा है, जो हमारी परंपराएं हैं उसे मैच नहीं कर रहा है। जैसे आप डोरोमैन, डोरोमैन, डोरामैन जो, अ, डोरेमोन जो आ रहा है, that is from Japan, हमारे यहाँ अपने यहाँ से गायब है। आपने देखा होगा सिनचैन, ठीक है, सिनचैन इस टाइप के जो सीरियल्स हैं, ये सारे के सारे जो कार्टून हैं, कैरेक्टर्स हैं, वो बहुत ज्यादा पॉपुलर इंडिया में हो चुके हैं पूरी तरह, जो कि हमारी संस्कृति का पार्ट नहीं है, they are not the part of our culture, ठीक है। सो हमारे पास असीम संभावना है, वी हैव द ग्रेट जो है potential to develop, to develop this, I mean this sector, ठीक है, दिस सेक्टर है, ठीक है। सो हमारे लिए खिलौना जो है, खिलौना यानी टॉय जो इंडस्ट्री है, this is the toy industry, there is a lots of lots of opportunity, lots of lots of opportunity, अपार संभावनाएं हैं, ठीक है ना। लेकिन साथ में there are certain challenges as well. तो ये क्वेश्चन आप ध्यान में रख लीजिए कि व्हाट आर द अवसर एंड व्हाट आर द चुनौतीज, यानी कि what are the opportunity and the challenges with the toy industry in India, ठीक है ना। अगर आप लोग चाहेंगे तो आज मैं एक वेबिनार आप लोगों के लिए कंडक्ट कर दूंगा, मैं टेलीग्राम ग्रुप पे डाल दूंगा। इफ यू वुड बी इंटरेस्टेड तो मैं इसके डिफरेंट डायमेंशंस के ऊपर बात करूं, और मुझे ऐसा लग रहा है कि ये आपके एग्जामिनेशन साल बन सकता है, it's could be asked in examination. तो अगर इफ यू आर रेडी तो मैं आप लोगों को बता दूं कि इसके ऊपर हम बात करेंगे, what are the opportunity and challenges in toy industry of India, toy industry of India, and what we can do, हम लोग क्या कर सकते हैं, how we can tap the potential. जो अभी मैं डेटा के साथ अभी बात करने वाला हूँ कि अभी हमारा कितना योगदान है, अभी हम मंगवा रहे हैं वो कितना मंगवा रहे हैं, etcetera. So this is the purpose of toycathon. तो इसी मॉडल पे, हैकाथन के मॉडल पे इसी साल जनवरी 2021 में टॉयकाथन की शुरुआत करी और 23-24 तारीख को इसके लिए पूरे भारत से जितने भी जो इंटेलिजेंट ब्रेन्स हैं, जो बच्चे हैं, वो क्या गया, इन्होंने इनोवेशंस मंगवाए गए। इनोवेशंस का मतलब क्या है कि जितने भी पार्टिसिपेंट्स हैं, जो भी बच्चे थे, उन सभी को एक तरीके का चैलेंज दिया गया कि आप अपना अपना मॉडल पेश करें। अब है क्या कि जो बच्चा जो आपके लिए मार्केट प्रोड्यूस करने वाला है, मार्केट लाने वाला है, जो बिजनेस आपके लिए ग्रो करने वाला है, बच्चे डिमांड क्या करें, तो उनको अपनी सोच के हिसाब से उन्होंने क्या किया, एक प्रकार का प्लान बनाया, ठीक है ना, प्लान बनाया, जिसके लिए 23 और 24 को फाइनल कंपटीशन हुआ और जो बच्चे इसमें जीतेंगे उन्हें क्या किया जाएगा, उन्हें अवार्ड दिया जाएगा। So that is the objective of the आपको क्या है, टॉयकाथन है, टॉयकाथन के बारे में, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि पूरे कंट्री से आपने लोगों को इनवाइट किया, जनवरी में आपने लॉन्च किया, डिफरेंट मिनिस्ट्री के माध्यम से लॉन्च किया गया, ठीक है ना। उसके बाद आप क्या करेंगे, अब आपने क्या किया, इसका टॉयकाथन अरेंज करवाया और अरेंज करने के बाद 2 दिन के बाद आपने आप ये किया गया, जो सिलेक्ट कर लिया आपने, जो इंपॉर्टेंट जो है सिलेक्शन किया, <clears throat> सिलेक्शन किया कि कौन कौन सा बेस्ट आइडियाज है, इनोवेटिव आइडियाज है, अब उसको एग्जीक्यूट करने का काम है। So this is the one thing that government has taken a step forward. सरकार ने एक कदम आगे बढ़ा दिया कि हमें टॉयकाथन को कैसे आगे बढ़ाना है, टॉय को इकोनॉमी यानी कि टॉय इकोनॉमी को हमें कैसे इंप्रूव करना है। तो आपने देखा कि इसकी शुरुआत तो हो गई, but there are certain challenges as well. वो चैलेंजेस क्या क्या हैं, उसको मीट आउट कैसे करेंगे, there are lots of challenges जिसके बारे में हम लोग बात करेंगे। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो तो आप मुझे बता दीजिएगा। टॉयकाथन के बारे में हम लोग क्या करेंगे, एक पूरा का पूरा एक वेबिनार अरेंज कर लेंगे 20 से 25 मिनट का, जिसमें हम लोग बात कर लेंगे अभी कि कैसे हम लोग इन चीजों को इंप्रूव कर सकते हैं, how we can do this, how what we can do this, ठीक है ना। So we can do this way, ठीक है, सभी लोग समझ पा रहे हैं ये, can we, are you ready for that? So toycathon is a great emerging आपके लिए, आपके इंडस्ट्री है, ठीक है।
ओके, तो हम लोग इसके ऊपर में डिस्कस कर लेंगे and we will tell you. तो I will send you on the link कि आपके बारे में um, एक, एक हेल्दी डिस्कशन हो जाएगा। So I will send you a link, आप इन मिडवे या इवनिंग में हम लोग कभी भी इसको कर लेंगे, so that you can get an opportunity कि कैसे इसमें क्या क्या लिखा है, what are those challenges, what are those challenges और कैसे इसको हम लोग मीट आउट कर सकते हैं। So we can do this. Okay, so I got your message and then we can do the accordingly. So Toycathon 2021 हम लोग बात करेंगे, राइट सर्स एंड मैम्स। सो मैं आज मैं आज लिंक शेयर करूंगा, मैं पहले आप लोगों से पूछ लूंगा, ठीक है, अपने ग्रुप पे, एंड then, uh, अपने ग्रुप पे, ठीक है ना। सो उसके बाद डिस्कस करने के बाद हम लोग उसके ऊपर चर्चा कर लेंगे, ठीक है ना। अपने पर्सनल ग्रुप पे मैं बात करने के बाद आपको पूछ लूंगा, ठीक है। सो टॉयकाथन 2021, Toycathon 2021 was launched on 5th जनवरी 2021, 2021 को इसे लॉन्च किया गया था, ठीक है। इसका ग्रैंड फिनाले था सेकेंड जून से लेकर के ट्वेंटी फोर्थ जून, यानी कि कल तक था, ठीक है ना। अब उद्देश्य क्या है कि जितने भी इनोवेटिव ब्रेन्स हैं उन सभी को आगे लेकर के आना, आइडियाज को लेकर के आना। सो सरकार अब डूइंग करके, यानी कि एक तरीके से क्राउड सोर्स कर रहे हैं हम लोग, क्राउड सोर्सिंग का काम कर रहे हैं कि आइडियाज के लिए, जनरेशन के लिए। अब ऐसा नहीं कि ये जो केवल, अब देखिए आप लोगों को मैं अभी पढ़ाऊंगा गवर्नेंस में आना, तो गवर्नेंस का एक पार्ट है, दैट्स अ गुड गवर्नेंस। आपको गुड गवर्नेंस से एक पार्ट है, that is called participation, participatory होनी चाहिए गवर्नेंस। तो आप अगर देखेंगे तो पॉलिसी डिसीजन में, पॉलिसी मेकिंग में, फॉर्मुलेशन में अगर आप इस तरह का हैकाथन, टॉयकाथन जैसे चीजों को कर रहे हैं, इसका मतलब है कि you are towards good governance, toward good governance. तो आपने देखा it's a part of that, it's not the entire story. तो इन सभी के एग्जांपल्स को भी कोट करें। देखिए हमेशा जब भी आप मेंस लिखेंगे तो अपने अप्रोच को बहुत प्रैक्टिकल आपको रखना है। You have to keep your approach very practical, ठीक है, जो आपको दिख रहा है तो आप ये कोट करेंगे ना, I am damn sure कि कोई इतना ध्यान नहीं देगा, बहुत कम लोग हैं जिसके बाद ध्यान देंगे। मैं आपका ध्यान इधर लेकर के जा रहा हूँ, जैसे आप बताएंगे this is a part of the good governance, ठीक है, क्योंकि participatory government is one of the features of the governance, ठीक है ना। और पार्टिसिपेशन में क्या करें, यहाँ पर मैं टॉयकाथन के माध्यम से आप क्या कर रहे हैं, इसमें लोगों को, इंडिया के लोगों को जोड़ रहे हैं, कनेक्ट कर रहे हैं। पॉलिसी फॉर्मुलेशन में आप क्या कर रहे हैं, उनका योगदान ले रहे हैं, भले ही आप इनोवेशन के लेवल पर रहे हैं, आइडिया जनरेशन के लेवल पर रहे हैं। So that is a part of good governance, ठीक है। मेरी बात सभी लोग समझ पा रहे हैं, साथ में आप उन्हें इंकरेज भी कर रहे हैं। So objective of this Toycathon, objective of the Toycathon is क्या, to make India a production hub, ठीक है ना। सो इंडिया को क्या करना है, इस टॉयकाथन का उद्देश्य क्या है कि इंडिया को क्या करना है, टॉय हब बनाना है, ठीक है ना। अगर हम लोग बात करें तो पूरी दुनिया में, कल प्रधानमंत्री जी ने ये बताया भी था, बोला भी था कि आप देखेंगे, आपने news देखा होगा, तो जो पूरा ग्लोबल टॉय मार्केट है, जो पूरा ग्लोबल टॉय मार्केट है वो लगभग 100 बिलियन डॉलर का है, 100 बिलियन यूएस डॉलर का है, 100 बिलियन डॉलर का है, 100 बिलियन डॉलर का है, राइट है। And India have only 1.5% of this market. और भारत में क्या है कि इतना बड़ा मार्केट है, इतना हमारे पास संसाधन है, इतनी अपॉर्चुनिटीज है, फिर भी हमारे पास केवल और केवल इंडिया हैव ओनली 1.5% cent of this market. हमारे पास केवल क्या है, 1.5% ऑफ दिस मार्केट हमारे पास है। India imports almost 80% of its toy. और अगर हम लोग बात करें तो भारत जो है लगभग 80%, बल्कि इससे ज्यादा ही है, लगभग 80% जो है हम टॉय को क्या करते हैं, इंपोर्ट करते हैं। तो you could understand कि what is the potential of India for this industry, toy industry के लिए, ठीक है ना। So, uh, local to vocal, vocal to local, हमें जो करने की बात हो रही है वो सारी चीजें यही है। 1.5% हमारे पास क्या है कि India have only have 1.5% of this market, और इंपोर्ट हम लोग लगभग करते हैं 80% का of this toy. This mean that crore of rupee are being drained out of the country. Crore रुपए हमारे बाहर जाते हैं केवल टॉयज के लिए, ठीक है। This is the data. Moreover, majority of this imported toy do not represent Indian heritage, civilization, value system, ठीक है ना। और इन सभी के बावजूद जो one of the most important aspect है, इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है सर, वो क्या है सर? वो ये है कि ये इंडिया के हेरिटेज को, सिविलाइजेशन को और वैल्यू सिस्टम को रिप्रेजेंट नहीं करता है। That is not representing Indian heritage, civilization and the value system. अगर आपको अपने हेरिटेज को, अपने सिविलाइजेशन को और वैल्यू सिस्टम को अगर लाइव रखना है, ठीक है, कनेक्ट करके रखना है, तो हमें क्या करना होगा, अपनी संस्कृति के या अपने मूल्यों के आधार पे टॉयज का निर्माण करना होगा और इसे पॉपुलर करवाना होगा और इसके लिए मार्केट भी क्रिएट करना होगा, ठीक है। India despite being a home of many globally popular games, ठीक है ना, इंडिया जो है सदियों से ये आप लोगों को बता रहा होगा कि ये home of many globally popular games रहा, जैसे कि चेस हमारी है, खोज है, लूडो, स्नेक्स एंड लैडर्स आपने देखा होगा is not among the leading developers and manufacturer of the toys, ठीक है। लाइक चेस, ये सारे हमारे home of globally popular games हैं, like ludo, snake ladders is, uh, is not among the leading developers and manufacturer of the toys, जो आज हमारे पास बहुत कम लोगों के पास है। अब देखिए सरकार का एक जो ऑब्जेक्टिव है वो आत्मनिर्भर भारत बनाना। तो जो आत्मनिर्भर भारत अभियान चल रहा है प्राइम मिनिस्टर मोदी जी के द्वारा, ठीक है ना, तो इसी में उन्होंने क्या किया, आत्मनिर्भर मॉडल के अंतर्गत टॉयकाथन 2021 का इनिशिएटिव लिया है, ठीक है, इनिशिएटिव लिया है इसी का। सो आत्मनिर्भर भारत का जो मॉडल है, जो अभियान है, उसी मॉडल के अंतर्गत टॉयकाथन 21 को डिजाइन किया गया। ऑब्जेक्टिव क्या है कि जितने भी इंडिया में इनोवेटिव माइंड्स हैं, उनको जो इनोवेटिव माइंड्स हैं उनमें कंसेप्चुअलाइज करें, उसके पेन और पेपर पे लेकर आए, कंसेप्ट लेकर के आए, और जब कंसेप्ट लेके आ जाएंगे that is called the draft. जो लोग इंजीनियरिंग के होंगे पहले आपको ड्राफ्ट तैयार करना पड़ेगा एंड then उसकी मैन्युफैक्चरिंग होगी, ठीक है। So innovative minds to conceptualize the novel toys and games based on भारतीय सिविलाइजेशन, भारतीय संस्कृति, that is called Indian civilization, history, culture, mythology and ethos. यानी कि जो हमारा इस टॉयज ही केवल हमें इकोनॉमिक एस्पेक्ट ही नहीं है, बल्कि इथॉस एंड वैल्यूज को भी रीएस्टैब्लिश करने का अपॉर्चुनिटी होगा थ्रू these toys. क्योंकि बच्चे जब बचपन से ही जब आएंगे तो आज बच्चा डोरेमोन देखता है, सिंचैन देखता है, नोबिता देखता है, वो हैरी देखता है, तमाम सीरियल्स को देखता है। लेकिन हमारे यहाँ जो अपनी संस्कृति, जो अपना वो वैल्यू है, जो हमारा अपना इथॉस है, जो वैल्यू सिस्टम है, वो बच्चे, क्योंकि आप जानते हैं टॉयज क्या होता है कि अगर बच्चा सबसे पहले कहीं से सोशलाइज अगर होता है, सामाजिक बनता है, तो अपने टॉयज के साथ होता है। आपने देखा होगा कि बच्चा सीधे सोसाइटी में एक्सपोज नहीं होता है, सबसे पहले उसकी जो पहली पाठशाला होती है उसके घर के अंदर, और जिसके साथ वो इंटरेक्ट करता है यानी सोशलाइज करता है, वो उसके टॉयज होते हैं। टॉयज को देखता है, अट्रैक्ट होता है, समझता है, ठीक है ना, उनके साथ इंटरेक्शन करेगा। So it is somewhat like कि आपकी जो नर्चरिंग शुरू होती है तो उसमें टॉयज का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। We will discuss in detail जब हम लोग मेंस के टॉपिक को डिस्कस करेंगे अभी, तो मैं आपको सारी चीजें बताऊंगा। तो देखेंगे सबसे पहली बार बच्चा यहीं पर एक्सपोज होता है, यहीं पर चीजों से मिलता है, इंटरेक्ट करने का काम करता है, ठीक है। So this is that, but there at the same time there is a lots of challenges that we will discuss in the mains. अभी अभी हम कर देंगे, अभी आज हम लोग करते हैं तो बात करते हैं मैं। सो भारतीय civilization, history, culture, mythology and the ethos. Toycathon 2021 जो है ना, is an inter ministerial initiative है। इसका मतलब क्या है कि ये जो टॉयकाथन इनिशिएटिव लिया गया 2021 का, ये किसी एक पर्टिकुलर मिनिस्ट्री का वेंचर नहीं है, बल्कि इसके अंदर कई दूसरे जो मंत्रालय है ना, कई मंत्रालय हैं जो एक साथ मिलकर के सामने आ रहे हैं और इकट्ठे होकर के आ रहे हैं, ठीक है ना। Of course it is organised by, organise इसका जो ऑर्गेनाइज जो किया गया that is ministry of education के द्वारा किया गया, और इसका जो सेल है इनोवेशन सेल, इसके माध्यम से किया गया, ठीक है। So Toycathon 2021 is organised by, was organized by Ministry of Education's Innovation Cell. There is no problem in that, but there are other supporting ministry as well. हमारे पास था कौन कौन सा, तो देखेंगे कि पहले तो देखेंगे कि Ministry of Women and Child Development है, Ministry of Women and Child Development है, मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स है, कॉमर्स एंड इंडस्ट्री है हमारे पास, मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई है, तो कितने हुए, एक दो तीन हो गए, चार चौथा देखते हैं मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल हो गया, एंड पांच और ministry of information and broadcasting हो गया, छह हो गए, और सातवां जो खुद है वो आपके पास एजुकेशन मिनिस्ट्री है। इसके अलावा एक एक जो है बॉडी भी है that is called All India Council for AICTE, जिसको बोलते हैं टेक्निकल एजुकेशन, भी इसमें पार्टिसिपेटिंग है। यानी कि सात इंटर मिनिस्ट्रियल जो है ये जो है सो इनके साथ मिलकर के ये इनिशिएटिव लिया जा रहा है, ठीक है ना। So this has a great opportunity for that, और ये बहुत सोची समझी हुई बात है, that is a very calculated step, ठीक है ना, जो कि अभी प्रधानमंत्री मोदी जी ने इसे लिया है, टॉयकाथन 2021, ठीक है। अब आइए एक there is a word that is called toyconomy. Toyconomy, this is a new word, respect new word. So toyconomy क्या है, ये क्या है कि ये है just to emphasize over the economic aspect of toys and gaming, ठीक है ना। यानी कि जो हमारे यहाँ जो टॉयज है, जो हमारे अपने मोरल वैल्यूज और थॉट्स के ऊपर हम लोग बात करें डेवलप करने का, इसका इकोनॉमिक एस्पेक्ट है। जो टॉयज और जो गेमिंग्स है ना, इसके इकोनॉमिक एस्पेक्ट को, इकोनॉमिक एस्पेक्ट को हम लोग बोलते हैं that is called toyconomy. So this is a toyconomy that you should understand. What is this toyconomy?
So even the toyconomy could be asked in examination. इसके ऊपर भी कुछ भी इसके डिफरेंट फैसेट्स को लगा के पूछा जा सकता है कि what is the potential of potential of this toyconomy in India, what is this term, what do you mean by that, ठीक है ना, how we can achieve this, what is the challenge related to the toyconomy in India, etc. So there's a lots of aspect, there's a lots of things that you could imagine for your examinations, ठीक है, and you have to prepare today for this kind of things that could appear in your mains examination. So toyconomy is what? It is the economic aspect of the toys and the gaming, that is called toyconomy, right, sister maps? So that is all about your toyconomy and this, ठीक है। Next slide. So toycathon के बारे में we will discuss, ठीक है, इतनी बातें हम लोग करेंगे। Now हमारे पास क्या है, SCO meeting in Dushanbe, Dushanbe, ठीक है ना। <clears throat> दुशांबे में क्या है अभी देखते हैं कि ताजिकिस्तान की राजधानी है दुशांबे, ठीक है ना, ताजिकिस्तान की राजधानी है दुशांबे। अब इस ताजिकिस्तान के कैपिटल दुशांबे में आपको what you have to do today कि आपको मैप पे दुशांबे को लोकेट करना है, ठीक है ना, दुशांबे को लोकेट करना है, ठीक है। सो, अभी मैं देखता हूँ कि जो आपके दुशांबे, दुशांबे ये हो गया ताजिकिस्तान की कैपिटल हो गई, ठीक है ना। Host the Shanghai Cooperation, Shanghai Cooperation Organisation meeting of the national security chiefs, ठीक है ना। तो हमारे यहाँ से जो नेशनल सिक्योरिटी चीफ है वो है एनएसए कौन, national security adviser Ajit Doval, इन्होंने अभी पार्टिसिपेट करा है एससीओ को, ठीक है ना, मीटिंग इन दुशांबे, ठीक है ना। लास्ट टाइम जो है एससीओ की मीटिंग हुई थी तो उसमें से अजीत डोभाल वॉकआउट कर गए थे। उसका कारण क्या था कि जो पाकिस्तान है उसने इंडिया के मैप को गलत रिप्रेजेंट करने की कोशिश करी थी, ठीक है। तो he is a very gutsy bureaucrat and बहुत ही आ, अच्छे सोच के हैं, बहुत ही प्रोग्रेसिव हैं। तो अभी जो इसको अटेंड करना है हमारे यहाँ से कौन, NSA Ajit Doval attends SCO meeting in Dushanbe, ठीक है ना। So national security chief Tajikistan में हो रहा है, दुशांबे में एससीओ की मीटिंग हो रही है, ठीक है। अब ये जो जो एससीओ है आपका, जो आपका शंघाई कॉपरेशन जो ऑर्गेनाइजेशन है, एक्चुअली इसे हम देखते हैं कि it's it's a substitute of NATO in this region, ठीक है। नाटो के बारे में हम लोग जानते होंगे, ठीक है। और ये जो है बीजिंग बेस्ड है, बीजिंग में स्थापित है एससीओ, ठीक है ना। Is an eight member economic and security bloc है ये। इसमें कुल मिला के बीजिंग बेस्ड एससीओ है, आठ सदस्य इसमें है, इकोनॉमिक एंड सिक्योरिटी ब्लॉक है ये, इकोनॉमिक एंड सिक्योरिटी ब्लॉक है। Has emerged as one of the largest trans-regional international organization, ठीक है ना, one of the largest transitional international organizations में से एक है। और इंडिया जो है जब ये स्थापित हुआ, then India was not a part of that, India was not a member of that, but India showed it interest to be in this in this group. So finally India को पाकिस्तान के साथ 2017 में इसमें एक परमानेंट मेंबरशिप दे दी गई, ठीक है ना। So in 2017 itself only India and Pakistan together became a member of a new, uh, become the member of new members of SCO. तो भारत 2017 में इसमें शामिल होगा, ठीक है ना, इसमें 2017 में शामिल होगा, क्योंकि अगर इंडिया को अपना ग्रो करना है, अगर इस रीजन में आपके अपने बहुत सारे इश्यूज हैं, तो उस इश्यूज को अगर आपको रेज करना है, उसको काउंटर करना है, ठीक है ना, अनदर सॉल्यूशन ढूंढना है, तो you have to be active member in this SCO, ठीक है। सो इंडिया इसके अंदर शामिल होता है, ठीक है।
दुशानबे, ये हो गया। अब ये देखेंगे ये पूरा का पूरा लोकेशन आप देख पा रहे होंगे। This is the SCO countries, this is called SCO country, this is your China, ये पूरा का पूरा जो पिंक है दैट इज कॉल्ड चाइना, ये दिस इज कॉल्ड कजाकिस्तान, ठीक है, रशिया, ये आप देख पा रहे हैं। तो वन टू थ्री हो गया, Uzbekistan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Pakistan and India. So these are the all about your SCO countries, ठीक है, SCO country one two three four five six seven and eight, these are the eight member countries of आपके पास कौन है, ये है आपके पास क्या, that is called SCO country. So आप देख पाएंगे ये जो एससीओ कंट्री है that is very very important and that could be seen as a NATO in the region, ठीक है, नाटो का सब्स्टिट्यूट आपको इस रीजन में दिखाई देता है, ठीक है ना। तो वी कैन वेज, लेकिन यहाँ पर क्या है कि बोलते हैं ना डिफरेंसेस बहुत ज्यादा है, इंडिया के डिफरेंसेस पाकिस्तान के साथ, चाइना के साथ, चाइना के इंडिया के साथ, पाकिस्तान के साथ हमारे डिफरेंसेस हैं। इसके अलावा जो ये आपके पास चाइना, उसके अपने सारे कंट्री के साथ जिनके साथ ये बॉर्डर शेयर करता है उन सभी के साथ चाइना का जो है सो हमेशा बॉर्डर डिस्प्यूट रहता है। तो it's a very challenging, very very challenging to make this organisation SCO effective, effective. तो इसके लिए बहुत सारी चुनौतियां भी सामने हैं कि हमें कैसे इसको क्या करना होगा, इसे सक्सेसफुल बनाना पड़ेगा। So this is about your SCO. अब आइए, though India become SCO member in 2017। अब देखते हैं कि यद्यपि जो एससीओ है ना, जो इंडिया है वो एससीओ का मेंबर बना 2017 में, 2017 में India become a member of SCO in 2017। 2017 में क्या बना, एससीओ का मेंबर बना। बट अगर हम लोग बात करें तो इंडिया जो है, ऐसा नहीं कि 2017 में politically become its member, but ये जो रीजन है इंडिया में वो सदियों से इंडिया इस क्षेत्र से, जहां एससीओ मेंबर कंट्रीज हैं उनके सदियों से किस आधार पे, तो अपने फिजिकल आधार पे, स्पिरिचुअल आधार पे, कल्चरल आधार पे और फिलोसॉफिकल इंटरेस्ट इंटरलिंकेजेस यहाँ पर देखने को मिलेंगे। जैसे one such example is Buddhism. Buddhism का राइज होता है इंडिया के अंतर्गत, लेकिन बुद्धिज्म जो है एक पॉपुलर रिलीजन बनता है चाइना में भी। चाइना में भी आज हमारे यहाँ का एक तरह का ऐसा कोई भी नेशनल रिलीजन नहीं है, we don't have any national religion as such, ठीक है, नहीं है हमारे पास जाओ। लेकिन यहाँ पे देखेंगे जो बौद्ध धर्म जिसकी उत्पत्ति इंडिया में होती है, ये प्रचार और प्रसार होते हुए चाइना तक जाता है, जो कि अब हम देखते हैं कई जगहों पे हमारे राइवलरी उत्पन्न करता है, ठीक है, हमारे रिलेशंस बहुत ज्यादा टेंस है, ठीक है। But there is some philosophy, Buddhist philosophy and everything, cultural heritage हमारे पास, spiritual and physical like yoga, बात अगर करें तो spiritual and cultural aspect that is तो योगा, ठीक है, हर कोई योगा आज बना रहा है, इंटरनेशनल योगा डे बन रहा है, and it is seen as a blissful tool, ठीक है ना। तो आप देखते हैं कि आपने अपने आप को प्योरिफिकेशन का, मेडिटेशन का, तो just to attain the bliss का, वो सारी चीजें मैं देखा। Though India become SCO member in 2017, it has physical, spiritual and cultural, philosophical interlinkages for centuries with these member states in SCO, ठीक है ना, और जो अभी एससीओ बनाता है। तो ऐसा नहीं कि India just politically became a part of this group, 2017 में हुआ, बट हमारे जो इंटरलिंकेजेस हैं, यानी कि हमारे पास जो इंटरलिंक वो पहले बहुत पुराने हैं। इसका मतलब ये मैं कहना चाहता हूं कि there is a great possibility, great possibility and great opportunity as well for India कि वो क्या करे, जो जहां पर मैं आप देखेंगे कल्चरली वैल्यू सिस्टम को लेकर के, अपने प्रैक्टिसेस को लेकर के भारत और इन क्षेत्रों में जो क्षेत्र के जो देश हैं उनके साथ इनके, इनकी जेलिंग हो सकती है। और अगर जेलिंग अच्छी होती है, अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो पाता है, तो जो भी रीजनल जो भी डिस्प्यूट्स हैं, जो कन्फ्लिक्ट्स हैं, that could be ward off, ward off, ठीक है, वो आपका दूर हो सकता है। And this could reason could be a great potential reason हो सकता है जहां शांति भी हो सकती है और अर्थव्यवस्था भी हो सकती है। So we can ensure a peaceful atmosphere right here, we can ensure a very happy economics here, ठीक है। तो ये सीओ की पोटेंशियल है। तो यहीं पर एक मेंस का बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन बनता है, शानदार क्वेश्चन बनता है, एक ऑसम क्वेश्चन बनता है जो आपको करना भी चाहिए, and you should think like that. जितने भी जो लोग हैं जो शुरुआती अभी दौर में हैं, जिन्होंने पढ़ना शुरू किया है, तो मैं कई बार आप मुझसे पूछते हैं कि सर नोट्स कैसे बनाऊं, आंसर राइटिंग कैसे करूं। तो नोट्स बनाना तो चलो ठीक है भैया, उसको कुछ दिन के बाद बनाना शुरू कर दिए, बट अगर आप मेंस राइटिंग पे अचानक से एम्बार्क करेंगे, अचानक से अगर जंप करेंगे, ठीक है ना, you will take a dive but you don't know how to dive, क्या मतलब कि हाउ टू स्विम, तो आप डूब जाएंगे। तो डूबना नहीं है। तो इसलिए मैं आपको इशारा करता रहता हूँ कि अभी क्या है, जैसे कि आपको इंटरनेशनल रिलेशंस में भी पढ़ना है, बायलैटरल रिलेशंस में भी पढ़ना है, ग्रुप के साथ, ब्लॉक के साथ आपके रिलेशंस को पढ़ना है। One such block is SCO. तो यहां आप देखेंगे कि एससीओ में इंडिया की स्थिति क्या है, what are the challenges and what are the opportunities. तो आप इस लेकर, इस पर्सपेक्टिव को लेकर भी आप अपना एक प्रश्न इंटरनेशनल रिलेशंस के लिए तैयार कर लीजिए और ऐसे प्रश्न आपको देखने को मिलते हैं। बट ऐसा नहीं कि केवल फैक्ट्स एंड फिगर्स होने चाहिए, but that should be based on the analysis, that should have a writing flair. आपके पास एक राइटिंग फ्लेयर होना चाहिए, that is called the natural ability of writing something, कि जो UPSC डिमांड करे आप उसको मीट आउट करें। और मैंने हमेशा कहा you should have a bureaucratic skill, bureaucratic approach. अगर आप ब्यूरोक्रेटिक स्किल अप्रोच को रखते हैं तो आप पहली बार में इस रिजल्ट को बना लेंगे। So don't worry for that. अगर आप मुझे मेरे साथ जुड़े हुए हैं, मेरे साथ फॉलो करें, so whatever I can do, can I do, I will definitely do that, ठीक है, don't worry for that. So you can, you just follow me, जैसा मैं कहता हूं, अगर आपका ट्रस्ट है तो, अदरवाइज नो प्रॉब्लम। अगर आपको लगता है कि if I can help you out in any possible way, just give me your support, I will definitely help you out, don't worry for that, ठीक है ना। And that's why I told something today in the first, अभी अभी कुछ देर पहले मैंने बताया समथिंग समथिंग। तो you could join me on the Polity Guru Telegram group and uh, मेरे पर्सनल ग्रुप पे आपको मैं बता दूंगा जो ग्रुप्स हैं वहां पे मैं बता दूंगा कि आपका how you have to get in connected with that for these questions and answers, ठीक है। So though India become SCO member in 2017, it has a physical, spiritual and cultural, philosophical interlinkages for centuries with countries that now make up SCO, right? SCO was founded, <clears throat> जो SCO है, जो संघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन है, that was founded, ये SCO जो है फाउंडेड हुआ at summit in Shanghai in 2020, 2001. It was founded at a summit in Shanghai 2001 by the presidents of Russia, China and four Central Asian countries of Kyrgyzstan, Kazakhstan, Tajikistan, Uzbekistan, ठीक है ना। तो अभी देखेंगे इसके अंदर ना इंडिया है, ना ही आपके पास पाकिस्तान है, ठीक है। तो आप देखेंगे कि ये कितने, ना ही आपके पास जो है सो यहाँ देखेंगे जो है सो कितने तीन, एक दो आ, हो गया छह राष्ट्र यहाँ दिखा रहे हैं, दो राष्ट्र पाकिस्तान और इंडिया नहीं है जो एट मेंबर स्टेट्स है। So SCO was founded in 2001, ठीक है ना, इन संघाई समिट। और इस समय जो डिसीजन लिया गया था that was taken by the president of Russia, China and the four Central Asian countries. ये कौन कौन से हैं जो कि अभी पार्ट अवे हैं किसके, अर्स्टवाइल यूएसएसआर के, Kyrgyzstan, Kazakhstan, Tajikistan and Uzbekistan. So these are the four states. India has shown keen interest in deepening, deepening in security related cooperation, security related cooperation, SCO को लेकर के, and with the SCO and its regional anti-terrorism structure that is called RATS, RATS. तो इंडिया जो है अपने क्या करेगा, वो SCO and इसका रीजनल जो आपका एंटी टेररिस्ट स्ट्रक्चर है RATS का, which specifically deal with the issues related to the security and defense, ठीक है ना, इसको लेकर के आप बात कर सकते हैं। राइट सर्स एंड मैम्स, चलिए इतनी बातें हो गई सर्स एंड मैम्स, डन सर, ठीक है, दैट्स ग्रेट वन, ठीक है, हो गया सारे लोगों का। So we can do this way, ठीक है। अब आज ये नेक्स्ट है एक बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है, that is called vaccination by force violates fundamental rights, Meghalaya high court. अभी देखेंगे क्या कि धीरे धीरे गवर्नमेंट थोड़े से स्ट्रिक्ट हो रही है, किसको लेकर के, कोविड नाइनटीन के वैक्सीनेशन को लेकर के, ठीक है। बहुत सारे लोग they, they don't, I mean, take their own initiative या they are not willing to take the vaccination, vaccination नहीं है। तो कई जगहों पे सरकार थोड़े से स्ट्रिक्ट हो रही है, दे, सरकार जो थोड़े से जो है सो स्टर्न एक्शंस ले रही है, स्टर्न एक्शन ले रही है फॉर वैक्सीनेशन के लिए, ठीक है। तो ऐसा एक एग्जांपल देखने को मिला मेघालय, मेघालय में, ठीक है ना, एक मामला आया, मामला आया किसके पास, मेघालय हाई कोर्ट के पास, जो कि सुओ मोटो है, किसी ने पीआईएल दर्ज नहीं किया, किसी ने रिट नहीं लगाई, सुओ मोटो यानी कि खुद से जो मेघालय हाई कोर्ट ने उसने इसे, इसे इसको केस लिया, ठीक है। और इसमें मेघालय हाई कोर्ट ने कहा कि अगर आप किसी को फोर्सफुली वैक्सीनेशन के लिए कहते हैं, that is against the fundamental right, that is not right, that is not good, so that should not be implemented. कि भाई आप फोर्सफुली किसी को क्या करें, वैक्सीनेशन करवाएं, that is not right, it is against the fundamental right, it's against the basic structure of the constitution, that is one, uh, one, uh, basic such basic structure is your fundamental right. तो ये आपके फंडामेंटल राइट्स में आर्टिकल 19(1) जी का उल्लंघन है, that is the violation of that, ठीक है। अभी बताता हूं मैं कि व्हाट इज आर्टिकल 19(1) जी और कैसे इसको ये वायलेट करता है, how it is related to the, uh, जो है सो क्या कहते हैं जुड़ा हुआ है आपके फंडामेंटल राइट्स से। दूसरी बात, जब आप ब्यूरोक्रेसी में इंडक्ट होंगे तो आपको एक चीज का और भी ध्यान रखना पड़ेगा, you should keep something in your mind. जब ब्यूरोक्रेसी में आएंगे आप तो you will have to, you will see certain challenges, ठीक है ना, कि आप जानते हैं कि जो भी कोई भी काम आप करेंगे you are always under the radar of judiciary, ठीक है ना। आपने अगर, क्योंकि जुडिशरी के पास एक है that is called judicial review, ठीक है ना, जुडिशियल रिव्यू का है, और आप कुछ केसेस में देखेंगे जुडिशियल एक्टिविज्म भी होता रहता है, judicial review is something else, judicial activism something else, ठीक है। सो यहाँ पर जुडिशियल एक्टिविज्म भी हो सकता है, जुडिशियली रिव्यू भी हो सकता है। तो judicial review is a basically it's a very potent, I mean tool, weapon in the hands of the judiciary to make sure कि दैट कि यहाँ पर मैं जो जुडिशरी, uh, uh, ये जो, uh, लेजिस्लेचर और जो एग्जीक्यूटिव है, they are working as per, as per the constitution, that is, uh, within the definition of the, uh, that is within the boundary of, uh, the constitution, ठीक है। तो ये इंश्योर करवाने का काम किसके पास, जुडिशरी के पास। So that is a very potent tool in the hands of judiciary, that is called judicial review, and it is recognized as a as a basic structure of the constitution, ठीक है ना। सो बेसिक स्ट्रक्चर के रूप में इसे हम लोग क्या कहते हैं, इंश्योर करते हैं, ठीक है। तो अगर आपने कुछ भी ऐसा डिसीजन लिया या कुछ भी आपने कहा तो you have to be answerable to the court, आपको करना पड़ेगा। तो जब आप ब्यूरोक्रेसी में होंगे तो आप ब्यूरोक्रेसी के अंदर आप जाएंगे तो हमेशा कोर्ट की हाजिरी भी आपकी लगती रहनी है, तय है आपका लगना है। क्या ऐसा नहीं कि अपने पूरे सर्विस में आप चार बार पांच बार कोर्ट के चक्कर ना लगा लें, लगाना पड़ेगा आपको, क्योंकि कुछ ना कुछ ऐसे आएंगे बातें जहां आपको अपने डिस्ट्रिक्ट को अपने आप को रिप्रेजेंट करना पड़ेगा, ना अपने आप को बल्कि अपने डिस्ट्रिक्ट को आपको रिप्रेजेंट करना पड़ेगा, अपने डिपार्टमेंट को आपको रिप्रेजेंट करना पड़ेगा। अगर आप क्या कहते हैं आईआरएस वगैरह में आएंगे तो आपके लिए पूरा एक डिपार्टमेंट ही लॉ का अलग से है जिसमें आपको कंपलसरी दो साल की सर्विस करनी पड़ेगी, दो साल या तीन साल की करना ही करना पड़ेगा। डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट बने तो भी करना पड़ेगा, पुलिस सर्विसेज में रहे तो भी करना ही करना पड़ेगा, फॉर श्योर रहेगा। तो आपके लिए बहुत चैलेंजेस भी आएंगे, आप बहुत फ्री से काम नहीं करेंगे। आपके मन में कोई बात अगर आ गई और आपने कर लिया, क्यों? India is a welfare state, क्योंकि यहां पर India is a democratic state, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहां पर क्या होगा कि अगर आप फ्रीली होकर एग्जीक्यूटिव कोई भी काम करे और आपके पास कोई अंकुश नहीं है, then it won't be a democracy, it will become a despotic state, ठीक है। मेरी बात सभी लोग समझ पा रहे हैं? जैसा कि हमेशा हमने बताया, ये सभी मैं गवर्नेंस के एस्पेक्ट में बहुत क्लियर तरीके से आपको बताने वाला हूं कि what is the meaning of welfare state, what is the meaning of democracy, what is called democratic structure, everything that we are going to discuss है, ठीक है ना। तो हम लोग बात करेंगे। तो it is also a part of your I mean the governing system, right. तो ऐसा करना देखना पड़ेगा कि ऐसा नहीं कि एग्जीक्यूटिव के हाथ में फ्री हैंड्स दे दिए जाएगी, कुछ भी मन करेगा कह देंगे। कई बार आपने ऐसा सुना होगा कि आर्मी को एकदम फ्री कर दो, ये कर दो, हमारे इमोशंस हैं, these are called emotion, but these are not the practical rulings, ठीक है, नहीं है, because we are in the democracy, हम एक लोकतंत्र में है, हमारी अपनी एक व्यवस्था है जहां पर सारी चीजें चेक्स एंड बैलेंस के आधार पर चलती रहेंगी, ठीक है ना। ऐसा नहीं है कि हम किसी के हाथ में बहुत ज्यादा पावर देकर के हम इस स्टेट को डेमोक्रेसी से एक डेस्पोटिक स्टेट बना दें, that is not possible. So we are going to discuss everything in the governance class, चिंता ना करें, इसके बारे में हम लोग सभी लोग बात करने वाले हैं, ठीक है ना। सो चलिए, सो जुडिशियल प्रोनाउंसमेंट आ गया। So Meghalaya high court Thursday held that, यानी कि कल हेल्ड that कि फोर्स्ड वैक्सीनेशन वायलेट्स, जो फोर्स्ड वैक्सीनेशन है that violates fundamental rights as mandated under the article 19(1)(g), क्या कहता है ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। 19(1)(g में क्या कहता है, पेशा, वृत्ति, व्यापार आदि का अधिकार आपको दिया गया है, यानी कि right to profession, occupation, right to profession, occupation etcetera and trade of your own choice, that is mentioned under article 19(1)(g). You have all the liberty to profess your profession, occupy any occupation and practice the trade, ठीक है ना। तो आपके पास ये अधिकार है। तो अभी सरकार ने क्या किया, जितने भी हॉकर्स थे, ठेला वाले थे, ऑटो वाले थे, मेघालय में सरकार ने कहा कि पकड़ पकड़ के कहा कि इसको वैक्सीनेट करो, ठीक है ना। तो that is not right, that is against the fundamental. देखिए कितनी जुडिशरी यहाँ के अभी एक्टिव है और कहाँ आप रह रहे हैं। जुडिशरी की नजर थी, जुडिशरी ने कहा कि that is not right, this is not right, it is against 19(1)(g), पेशा, वृत्ति, व्यापार आदि के अगेंस्ट जा रहा है, ठीक है। It violates the fundamental rights as mandated under the Article 19(1)(g of the Indian Constitution.
Court observed that forcing shopkeepers and taxi drivers, etc., to get vaccinated condition for resuming their businesses or professions vitiates the very fundamental purpose of the welfare attached to it. So यहाँ पर जो welfare attached है ना, वो उसको आप देखेंगे that is a very part of what, that is called what, that is your welfare state है। तो जो फंडामेंटल पर्पस है ना कि वैक्सीनेट करवाने का, वेलफेयर का, वो गलत है भैया। ऐसा नहीं मार करके किसी को पकड़ के दौड़ा दौड़ा के पकड़ो और उसको बड़े प्यार से फिर कुछ करो, नहीं, उसको प्यार से बुलाओ, ऐसा मैकेनिज्म डेवलप करो कि वो खुद तुम्हारे पास आए, प्यार प्यार से उसको बुलाओ, प्यार प्यार से बुलाओ। अगर आप उसको जाके जबरदस्ती नहीं ले रहा, पकड़ा कॉलर पकड़ के ले ठोस दिया सुइया लगा दो वैक्सीनेशन को भाई, ठीक है, that is not right, we are not animals, ठीक है ना। सो सी द लेवल ऑफ जो जुडिशरी, जो जुडिशरी का, जो जुडिशरी जितनी एक्टिव है और जो हमारे यहाँ का जो प्रैक्टिसेस है, you could understand कि कितने अच्छे कंट्री में आप रह रहे हैं। कि जुडिशरी देखिए भाई कि अगर आपने दौड़ा दौड़ा के किसी को पकड़ा, पकड़ के आके चलो वैक्सीनेट करो, एग्जीक्यूटिव परेशान है, आप पुलिस वाले हो, आप एडमिनिस्ट्रेशन में हो, आप परेशान है, दिन रात आपको जॉब करना है, आप कीजिए आपके काम, लेकिन आप ऐसा कुछ काम ना करें because you have opted this service by your own choice. किसी ने आपको नहीं कहा कि तुम्हें ये सर्विस करनी चाहिए, तो you have to take the pain, आपको बर्निंग सेंसेशन तो टॉलरेट करना पड़ेगा। सो इसीलिए आपके, आपके पास क्या है भाई, judiciary, you have to be answerable to the judiciary. आपको जुडिशरी को आंसर करना पड़ेगा कि भाई ऐसा कर रहा हूं कि ये तो गलत है, ठीक है, लेकिन आपको मालूम है कि इसके और भी रेपरकशंस हैं कि अगर नहीं लगाया फैलेगा, फिर कम्युनिटी स्प्रेड होगा, there is a lots of thing, challenges बढ़ जाएंगे, ये सारी। You are also right, but at the same time this is called the basics of the constitution of India and it is called the fundamentals of the India, जो कितना मजबूत है कि आप किसी भी कंडीशन में you can not be out control, you can not be beyond your constitution, ठीक है, नहीं हो सकते। Are you understanding what I am telling to you? So कितना भी हालात हो आपके पास there is a मजबूत, जिसको बोलते हैं डेमो, जो है आपके पास जुडिशरी है, इंडिपेंडेंट जुडिशरी है, ठीक है ना, जो कि यहां पर रूल ऑफ लॉ को इंश्योर करती है। And this rule of law is the way that leads to the welfare state, and that welfare state leads to good governance. That is called the good governance. It is called the good governance. मेरी बात सभी लोग समझ पा रहे हैं। So I will tell you कि what is the governance, what is good governance, what is the difference between that, how do the welfare state, सारी चीजें मैं डिस्कस करने वाला हूं। आप लोग जो लोग आ चुके हैं वो आप चिंता ना करें, क्लासेस को ज्वाइन करें, you will get that, get to know each and everything that मैं बताऊंगा। इतने एग्जांपल्स आप लोगों को दूंगा ना कि आपके अंदर जहन में गवर्नेंस बढ़ने लगेगा, बहने लगेगा। अभी तो आप तो, तो केवल पॉलिटी नहीं पढ़ा है मेरे साथ, हिस्ट्री का पढ़ा है केवल, आपने आर्ट एंड कल्चर पढ़ा है मेरे साथ, नाउ पढ़िए गवर्नेंस भी शानदार तरीके से, छह से सात क्वेश्चन मेंस में आने ही आने हैं, ठीक है। So court observe that forcing shopkeepers, taxi drivers etcetera, ठीक है ना, it is, it vitiates the fundamental purpose of the welfare state attached to it, right, sirs and ma'ams? Vaccination by force being made mandatory by adopting coercive methods. So this is called the coercive method. That's called the feature of police state. अगर आप कोई कोर्सिव करते हैं, कोई कोर्सिव किसी को लगा लेते हैं कोर्सिव, आप मेथड अप्लाई करते हैं, ठीक है ना, that is against your again democratic state. ये जो होता है ये सब पुलिस स्टेट में होता है, जहां जबरदस्ती आप करेंगे, पकड़ा पकड़ा घर पकड़ किया और इनको लगा दिया। So mandatory by adopting coercive force it vitiates the very fundamental purpose of welfare attached to it. It impinges on the fundamental rights as such, especially when it affects the right to means of livelihood, which makes it possible for a person to live. ठीक है ना? So when, uh, when it, it affects the rights to means of livelihood, क्योंकि आप टैक्सी वाले को पकड़ ले रहे हैं, खोमचे वाले को पकड़ ले रहे हैं, हॉकर्स को पकड़ ले रहे हैं, it's a, that is not right. So it is a coercive state, and when you apply coercion, that is a feature of police state, और India is not a police state. So broaden कीजिए अपने आप को, horizon को broaden, broaden कीजिए और एक एक एग्जांपल को समझने की कोशिश कीजिए एज पर your syllabus, ठीक है ना। केवल पढ़ लेना समझना नहीं है, you have to interpret the syllabus, you have to mug up the syllabus, ठीक है ना, and accordingly you have to क्या करना होगा, प्लान टू स्टडी न्यूज़पेपर, ठीक है ना। So that is the approach that I am trying to give you. मैं हमेशा ये कहता हूं कि I am not giving you only the honey, rather I am giving the art of making honey, and that art of the making honey will help you out in your mains examination. When you would be appearing the mains, तब आपको मेरा चेहरा याद आएगा कि अरे सर ने इतनी बातें बताई थी, देखो क्या शानदार बातें बताई थी। That would be your have an awesome feeling. Definitely you will earn the extra edge. आपको समझ में आएगा इतना कौन करता है। I don't, I have not seen, there are lots of lots of people on the YouTube in and around me, there's a lots of things, but I have not seen the people who, who are doing exactly this way, because कि अगर वो कॉपी भी करने की कोशिश, they, they don't have that much of the label, ठीक है ना, वो नहीं है, वो उस तरीके से नहीं है। तो that is coming from within, who have felt it, who had experienced it across the decades, ठीक है ना, तो वो आपको बता सकता है that is the right one. तो आपका अगर ट्रस्ट है then you can follow me and you can tell me, then I will definitely tell you sirs and ma'ams, ठीक है। चलें सर्स एंड मैम्स, चलिए। सो इतनी बातें हो गई। It however states that the state government cannot take any action that would violate the fundamental rights to livelihood enshrined under Article 91G of the Constitution. So आपको सब क्लॉज भी लगा लीजिए, क्लॉज सब क्लॉज 91G, 91G of the Constitution के अगेंस्ट जाता है, ठीक है ना। अब इसके ऊपर जुडिशियरी ने क्या एडवाइजरी दिया, that is called bureaucratic advice होना चाहिए। अब देखिए ब्यूरोक्रेसी को कैसे काम करना चाहिए, तो जुडिशियरी ने कुछ एडवाइस जारी किया, कहा कि देखो भैया करवाना वैक्सीनेशन हर किसी का जरूरी है, लेकिन जबरदस्ती मार के नहीं करवाना है, जैसे मवेशी को पकड़ा ला के ठोक दिया पीछे सुइया पे, आपने देखा होगा ना ऐसे कि that is against the animal rights. अब देखिए बहुत जगहों पे ऐसा हुआ कि कई मिल्चिंग जो काऊ हैं जो दूध नहीं दे पा रही हैं, तो उनको लाया पकड़ाया और आप जानते हैं इंजेक्शन डाल दिया गया और उसे दूध निकाला गया, ठीक है, हमने देखा हो गया, और उसको बेचा गया। That is against the value, जो against, against the animal rights. इसलिए आदमी के साथ आप कर रहे हैं कि देखो ऐसा मत करो कि पकड़ के खींच के लाओ सुइया लगा दो, ऐसा मत करो, उनको वैक्सीनेट करो, ऐसा नहीं करना है। आपको करना क्या, हाईकोर्ट ने further observe that it was the responsibility of the state to disseminate and sensitize. This is the one very aspect. वो disseminate करो information को, sensitize करो people को, citizens को of the entire exercise of vaccination and its pros and cons, ठीक है ना। तो वैक्सीनेशन के बारे में जितनी भी जानकारी है that should be disseminated to the people, to the citizen, ठीक है ना। और जितने हैं उनको सेंसिटाइज करो, उन्हें संवेदनशील बनाओ एंड उनको जितना भी प्रोस एंड कॉन्स है वो बताओ, बच्चे लोगों को अट्रैक्ट होने का मौका मिलेगा। And you have some other way कि लोगों को खुद बुलाने का तरीका, ऐसे क्या है कि पकड़ को आया और लगाओ वैक्सीनेशन, नहीं, there is some other way as well. क्या है वो देखिए, It added that the burden also lies upon the state government to stop spread of misinformation. अभी आपने देखा ना कि बहुत सारे लोगों को शुरुआती दौर में ये मिस इन्फॉर्मेशन आ रहा था कि अगर वैक्सीनेशन करवाएंगे, अपना वैक्सीनेट करवाएंगे तो आप कोविड इन्फेक्टेड हो जाएंगे। There was a misconception. लगातार there was a medical advisory and advisories आ रहे थे जिसमें यह कहा गया था कि आपको कुछ नहीं होने वाला, आप करवा लीजिए, that is safe and fine, ठीक है, ठीक है, spread misinformation regarding the vaccination exercises, ठीक है। So it added that the burden also lies upon the state government to stop the spread of misinformation regarding this vaccination exercises. तो पहला तो गवर्नमेंट को ये करना होगा। मीनवाइल इसी बीच में उन्हें क्या करना होगा कि Meghalaya high court asked all shops, business houses and commercial vehicles in the states to put on display, ठीक है ना, कोविड नाइनटीन वैक्सीनेशन। अब देखिए क्या शानदार तरीका निकाला जुडिशरी ने और आपको बताया व्हाट इज द शानदार तरीका। उन्होंने कहा कि देखो भैया एक एडवाइजरी जारी करो और कहो क्या कि जितने भी दुकान हैं, सारे के सारे शॉप्स हैं, बिजनेस हाउसेस हैं एंड कॉमर्शियल व्हीकल्स हैं, अपने दुकान के आगे एक लगा दो, एक तख्ता लगा दो, डिस्प्ले लगा दो, जिसमें बताओ, डिस्प्ले लगाओ कोविड नाइनटीन वैक्सीनेशन स्टेटस के बारे में, उनका और उनके एम्प्लॉइज का, ठीक है ना। अब मान लीजिए मेरी कोई दुकान है, मेरे पास कोई दुकान है, मैं दुकान का मालिक हूं और मेरे पास दस बारह स्टाफ है जो इस दुकान के लिए काम कर रहे हैं, ठीक है ना। तो अब सरकार ने कहा कि जुडिशरी ने कहा कि काम करो, अपने दुकान के आगे एक बड़ा सा बोर्ड लगाओ और उसमें कोविड नाइनटीन का स्टेटस लिखो कि तुम में से कितने लोग वैक्सीनेशन है, और लोगों को ये जब पता चलेगा कि तुम वैक्सीनेटेड नहीं हो तो डर से वो खुद नहीं आएंगे, दुकान में जाएंगे, भले सस्ता सामान क्यों ना दे दे, ये हमको भी कोविड फैला सकता है, there is a potential of that. तो आप अंदर से क्या होंगे, इस बात के लिए फोर्स किए जाएंगे, आपका विवेक आपको कॉन्शियस कहेगा कि नहीं, go and get the vaccination. मेरी बात समझ पा रहे हैं? So this some other way. ऐसा नहीं कि आपने पकड़ लिया, मेघालय में पकड़ लिया पुलिस ने और कहा चल वैक्सीनेशन करवा, no, that is not the right way. आपको क्या करना है, आपको इनिशिएट करवाना होगा, because it's a democratic state, it is a welfare state, it's not a police state, it is not not a despotic state कि आपने कोई भी रूलिंग जारी कर दी, एडवाइजरी जारी कर दी, नहीं बात मानना है तो पकड़ धर पकड़ करो, करो और वैक्सीनेशन करो, that is not the right one. अब आपको ये क्या शानदार तरीका है कि आपने देखा यहाँ पे अपने दुकानों के आगे आप लगाएं कि what is the vaccination status, employers का एट द कंस्पिक्यूअस जो प्लेस है to allow people to make a conscious decision before using their service. तो उनका सर्विस लेने से पहले लोग खुद क्या करेंगे, अपना एक डिसीजन लेंगे and then they will come to you, ठीक है ना, ये आपके पास आएंगे, ठीक है सर मैम। सिमिलर ऐसा ही एक केस आया था, गुजरात हाई कोर्ट का था। गुजरात हाई कोर्ट में एक मामला आया था, वो एयरफोर्स से आया था। एयरफोर्स का एक सिपाही है, कॉर्पोरल है, जिसने क्या कहता है, जिसको टर्मिनेट कर दिया गया था, ठीक है ना। दरअसल हुआ क्या है कि वहां भी एक एडवाइजरी जारी की गई एयरफोर्स के अंतर्गत कि सभी जितने भी जो ऑफिसर्स हैं जो, आ, जो सिपाही हैं, कॉर्पोरल्स हैं, वो सब वैक्सीनेटेड करवाए। उसने डिनाई कर दिया कि हम नहीं करवाएंगे। इस बात को लेकर के एयरफोर्स ने उसे कहा कि क्यों नहीं तुम्हें टर्मिनेट कर दिया जाना चाहिए सर्विस से कि तुमने वैक्सीनेशन नहीं करवाया, ठीक है, कि that is based on the discipline. एक बार जो ऑर्डर फॉलो कह दिया गया, ऑर्डर आपको फॉलो करना है, but that corporal was not in the interest कि हाँ भाई वो क्या करे, वैक्सीनेशन करवाए, ठीक है। तो उसको टर्मिनेट करने की बात आ गई। वो क्या करता है, हाई कोर्ट अप्रोच करता है, ठीक है ना, हाई कोर्ट अप्रोच करेगा। Twenty old, twenty eight year old corporal था योगेंद्र कुमार, उसे सीधे किया गया हाई कोर्ट में गया, ठीक है ना। After the IFF served him to notice on May tenth seeking an explanation.
on why he should not be terminated from the service for his refusal to take the COVID-19 vaccine. वो चला गया तो उसमें फिर जो है जजमेंट आया और उसको जो है कुछ दिनों के लिए सो रोक दिया गया, उसको रोका गया, ठीक है, उसको बताया गया कि भाई थोड़े दिन तक तुम रुको यहाँ पे, ठीक है। So this was the one aspect. एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, लेकिन मेरा टाइम हो जाएगा, but I will say sorry and, uh, मुझे कंटिन्यू थोड़ा करना पड़ेगा। That is a very important topic, delimitation in Jammu and Kashmir. थोड़ा सा इसके बारे में बात कर लें, थोड़ा सा मैं चाहूँगा कि आप लोग थोड़ा सा दे दें कि delimitation Jammu and Kashmir, that is a very live topic and the live discussion है जो हमें बात करना होगा। जम्मू एंड कश्मीर में delimitation, that is a very important and then burning issue है एज वेल, ठीक है ना। अभी कंटेक्स्ट क्या है कि प्राइम मिनिस्टर से के साथ अभी कुछ पॉलिटिकल जो लोग हैं जो कि, आ, जम्मू एंड कश्मीर की पॉलिटिक्स में एक्टिव थे, जो लोग थे, जो पॉलिटिकल पार्टीज थे, ठीक ना, ये सारे के सारे ये जो लोग हैं वो क्या करेंगे, प्रधानमंत्री से मिलेंगे और प्रधानमंत्री से मिलने के बाद उनसे आग्रह करेंगे कि सर आप एक काम करें, आपसे आग्रह है कि जम्मू एंड कश्मीर को स्टेटहुड बहाल कर दें, ठीक है ना। इसी मुलाकात के दौरान ही उन्होंने कहा कि नहीं, स्टेटहुड के बारे में बड़े प्यार से उन्होंने समझा दिया कि देखिए अभी ग्रास रूट लेवल के डेमोक्रेसी को हमें मजबूत करना है जे एंड के में, जम्मू एंड कश्मीर में। इसके लिए यहाँ पर में इलेक्शंस होंगे, फ्री एंड फेयर इलेक्शंस होंगे और इसके लिए डिलिमिटेशन करवाया जाना होगा, परिसीमन करवाना है, has to happen at a quick pace so that the polls can happen and Jammu and Kashmir gets an elected government that gives strength to Jammu Kashmir development and trajectory. ठीक है, सो बात समझ पा रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि देखो यहाँ पर मैं क्या है कि बहुत शांति व्यवस्था और विकास को बहाल करने के लिए जरूरी है कि यहाँ पर चुनाव करवाए जाए, ठीक है ना, और यहाँ पर मैं क्या गया चुनाव के साथ साथ आपका डेवलपमेंट हो सके, इसके लिए आप क्या करेंगे कि यहाँ पर मैं आपका डिलिमिटेशन करवाना पड़ेगा बिफोर चुनाव से पहले। लेकिन चुनाव के बारे में अगर हम इससे पहले जो डिलिमिटेशन के बारे में बात करें तो उसके अपने कई चैलेंजेस हैं। चैलेंजेस क्या है मैं पहले बता दूँ, ब्रीफ कर दूँ ताकि आप समझ पाए। आज हमारे पास अपना कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया है हमारे पास, लेकिन जम्मू एंड कश्मीर जब था एक स्टेट हुआ करता था तो इसके पास दो कॉन्स्टिट्यूशन थे, एक कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया था और दूसरा जम्मू एंड कश्मीर का अपना कॉन्स्टिट्यूशन था। तो जो यहाँ पर पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी थी that was delimited, that was based on the parliament of India, जो पार्लियामेंट्री, जो अपना इंडियन पार्लियामेंट के लॉ के अकॉर्डिंग था, डिलिमिटेशन कमीशन के अकॉर्डिंग होता था। लेकिन अगर हम लोग राज्यों के बारे में बात करें, राज्य के विधानसभा के डिलिमिटेशन के बारे में बात करें, तो वहाँ के जो है सो राज्य विधानमंडल के द्वारा कानून को पारित करवा करके उसे डिलिमिट किया गया। तो there is a two law, there is a one thing. दूसरा क्या है कि अभी देखेंगे क्या कि जैसे ये बाइफर्केशन हो गया दो यूनियन टेरिटरी में, जम्मू में, कश्मीर में और लद्दाख में, तो देखेंगे कि जो डेमोग्राफिक कंपोजिशन है वो थोड़ा सा कॉन्फ़िगर हो गया, रिकॉन्फ़िगर करना हो गया वो, ठीक है। तो अब उसको एड्रेस करना होगा। तो अब ये कहा जा रहा है, ये शंकाएँ जताई जा रही है कि डिलिमिटेशन अगर हुआ तो अभी देखेंगे जो जम्मू कश्मीर में जो मैक्सिमम है वो मुस्लिम मेजोरिटी है, ठीक है ना, मुस्लिम मेजोरिटी है। अब क्या है कि अगर डिलिमिटेशन हुआ तो उन लोगों को ये डर है कि हिंदू जो पॉपुलेशन है जो कि जम्मू में है, जो कि वैली में नहीं है, जम्मू में है, उन सबों को ज्यादा रिप्रेजेंटेशन मिल सकता है, ठीक है। तो ये एक बहुत बड़ा एक इश्यू है। तो there are certain challenges, there are certain challenges जो हमें क्या करना होगा, यहाँ फेस करना पड़ेगा बिफोर द डिलिमिटेशन, ठीक है ना, बिफोर द इलेक्शन डिलिमिटेशन के थ्रू करना पड़ेगा। There are lots of challenges, बहुत सारे चैलेंजेस हैं जिसको हमें डिस्कस करना है, नंबर वन। नंबर टू क्या है यहाँ पे अगर हम लोग देखें नंबर टू हम लोग बात ही कर लेते हैं, रादर से ज्यादा बेहतर रहेगा, टाइम एक्सप्लेन करने से बेहतर है। प्राइम मिनिस्टर मोदी ने मीटिंग की with political leaders from Jammu and Kashmir Thursday in being seen as an important prelude to the kick starting political activity in the union territory which has been suspended since the abrogation of Article 370 in August 2019। तीन साल से लगभग हम देखा ढाई साल से हो गया है यहाँ पर चुनाव हो रहा है, लेकिन अभी तक चुनाव नहीं हो पाया। इनफैक्ट अभी जो है चुनाव, ये जो एब्रोगेशन ऑफ आर्टिकल 370 हुआ है उससे पहले से ही चुनाव होने की वहां पर बात हो रही है, क्योंकि वहां पीडीपी के साथ सरकार बनी थी, बीजेपी गवर्नमेंट बनी थी, वो गिर गई, फिर वहां पर गवर्नर्स रूल आया, गवर्नर रूल, पहले वहां पर प्रेसिडेंट रूल नहीं होता था, वहां पर गवर्नर्स रूल हुआ करते थे, ठीक है ना, जम्मू कश्मीर में, दैट वाज एन एक्सेप्शन। तो वहां गवर्नर रूल हुआ करता था, उस गवर्नर रूल के समय से ये कोशिश की जा रही है कि यहाँ पर क्या हो, चुनाव हो, ठीक है, मेरी बातें सभी लोग समझ पा रहे हैं। So it was to happen, ठीक है ना, ये होना था वहां पे, ठीक है सर्स एंड मैम्स, मेरी बातें आवाज पहुंच रही है सभी लोगों के पास, मेरी आवाज पहुंच रही है सभी तक, ठीक है, राइट गाइस, ठीक है, फटाफट कर लेते हैं थोड़ा सा। सो, ये हो गया abrogation of article 370 in August 2019। The meeting has led to speculation about the possible scheduling of elections in Jammu and Kashmir, thereby necessitating the completion of delimitation in the unit in the next few months. अब ये है कि चुनाव अगर होना है तो अगले कुछ महीनों में यहाँ पर परिसीमन का काम होना चाहिए। अब देखिए क्या हुआ, बैकग्राउंड क्या है। Election in Jammu and Kashmir in Jammu Kashmir have been due since alliance between the BJP and PDP fell apart, ठीक है ना, इन 2018 जून 2018 में, after which the erstwhile state was brought under the governor's rule, ठीक है, जून 2018 में बीजेपी और पीडीपी की सरकार थी वो गिर गई, ठीक है ना, खत्म हो गई कहानी, और यहाँ पर गवर्नर रूल को लगा दिया गया, ठीक है। और उसके बाद देखेंगे कि abrogation of article 370 and the bifurcation of the erstwhile state into the union territory of Jammu and Kashmir which is to have elected legislature and Ladakh which will not have won, the Modi government has repeatedly stated that elections in Jammu and Kashmir will be held after the delimitation exercise is concluded, ठीक है ना। सो यहां पर कहा गया कि यहां पर ऐसा है कि सर कि जो मोदी गवर्नमेंट है रिपीटेडली सेड that कि election in Jammu and Kashmir and Kashmir will held after the delimitation exercise is concluded. चुनाव होना है उससे पहले यहाँ पर परिसीमन किया जाना है। तो परिसीमन है क्या, इसको समझ लीजिए। ये जो है delimitation refers to the process of demarcation of the boundary, ठीक है, डिमार्केशन ऑफ द बाउंड्री है किसका, पार्लियामेंट्री सीट्स के लिए, कॉन्स्टिट्यूएंसी के लिए और असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी के लिए, यानी कि विधानसभा क्षेत्र के लिए और संसदीय क्षेत्र के लिए ये डिमार्केशन ऑफ द बाउंड्री है। ये जो प्रोसेस है is carried out every few years, every few years to ensure the constituency has approximately an equal number of the voters, ठीक है ना। आपको मैंने बताया है केवल पॉलिटी में भी कि हमारे यहाँ ये कोशिश की जाती है जो कॉन्स्टिट्यूएंसी बनती है तो वहां पे क्या है कि भले ही आप किसी राज्य की बात करें, दो राज्यों में अलग अलग जनसंख्या है, लेकिन कोई कॉन्स्टिट्यूएंसी अगर बनता है तो एक कॉन्स्टिट्यूएंसी और दूसरी कॉन्स्टिट्यूएंसी कॉन्स्टिट्यूएंसी के बीच में इक्वल रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए, यानी कि एक निश्चित जनसंख्या के आधार पर आपके पास एक सीट लोकसभा में और अपने विधानसभा में सुनिश्चित किया जाना चाहिए। तो गवर्नमेंट जो है लिमिटेशन, डिलिमिटेशन इसलिए करवाती है ताकि ये जो आपके पास है इक्वल नंबर ऑफ वोटर्स आपके पास अप्रोक्सीमेटली हर जगह सेम रहे। So underlying logic behind being that a set number of voters have one representative in the Lok Sabha as well in the state assembly across the country. Therefore the exercise is carried out after every census. और यही कारण है कि प्रत्येक वर्ष यहाँ पर में क्या होता है, आपके पास सेंसस को कैरी आउट किया जाता है। अब प्रोविजंस क्या क्या डिलिमिटेशंस के लेकर के, तो political sensitivity, given the political sensitivity of the exercise, no government, central or state, can carry it out, and after every census, Parliament enacts Delimitation Act under Article 82 of the Constitution. So अनुच्छेद, अनुच्छेद 82 के अंतर्गत ये डिलिमिटेशन का काम, परिसीमन का काम प्रत्येक जनगणना के बाद किया जाता है, प्रत्येक जनगणना के बाद, ठीक है। Subsequently a high powered body known as Delimitation Commission को बनाया जाता है। फिर उसके बाद देखेंगे क्या कि उसके बाद कुछ दिनों के बाद आप देखेंगे जैसे ये लॉ पास हो गया, एक्ट बन गया, तो फिर एक डिलिमिटेशन कमीशन यानी कि आयोग की स्थापना की जाएगी, इसको बनाया जाएगा, जिसका काम होगा, उसका पर्पस होगा डिमार्केशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंसी बाउंड्रीज। जो इसका क्या करेगा, जो कॉन्स्टिट्यूएंसी की बाउंड्री है इन सभी को डिमार्केट करने का ये काम करेगा, ठीक है ना, ठीक है। चलिए इतनी बात हो गई। The orders of this commission are legally binding and not subject to scrutiny of any court of the law, ठीक है ना, ठीक है, मेरी बात सभी लोग समझ पा रहे हैं। तो ये जो ऑर्डर ऑफ दिस कमीशन है ना, वो लीगली बाइंडिंग होगा and not subject to scrutiny of any court of the law, ठीक है, ये लीगली बाइंडिंग होगा और इसे किसी कोर्ट में स्क्रूटनी के लिए नहीं भेजा जाएगा। Even parliament can not suggest modification to order issued by the commission. Even संसद भी जो है सो डिलिमिटेशन कमीशन को क्या करेगा, किसी प्रकार का संशोधन करने के लिए बाध्य नहीं कर सकता है। तो एक तो है जुडिशियल स्क्रूटनी से ये बाहर होगा डिलिमिटेशन कमीशन का, और दूसरा even parliament cannot suggest modification, cannot suggest modification and order issued by the delimitation commission. Prelims के पॉइंट ऑफ व्यू से दोनों बातों को याद रखिएगा, it is out of judicial scrutiny and then parliament भी नहीं कुछ इसमें करेगा। कंपोजिशन ऑफ डिलिमिटेशन कमीशन क्या है, इसमें देखेंगे एक चेयरमैन होता है जो कि रिटायर्ड या सिटिंग जज होगा of the supreme court, the chief election commissioner होंगे और any of the two election commissioners होंगे and the election commissioner of the state in which exercise is being carried out. तो एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर हो गए, उसके बाद दो जो है सो इलेक्शन कमिश्नर्स हो गए, उसके अलावा जिस राज्य में चुनाव होना है उसके इलेक्शन कमिश्नर जो होंगे उसमें पार्टिसिपेट करेंगे। इन एडिशन हमारे पास 5 एमपीज होंगे, 5 एमएलएज होंगे of the state are chosen as associate member of the commission. इसके अलावा उस राज्य से 5 सांसद, 5 विधायक उसके एसोसिएट मेंबर के रूप में उस आयोग के रूप में होंगे। Since the commission is a temporary body, ये परमानेंट बॉडी नहीं है, ये जो है कमीशन क्या है, एक टेम्पररी बॉडी है, इसलिए इसके पास कोई भी अपना फुल फ्लेजेड स्टाफ या सेक्रेटेरिएट नहीं है, कोई स्टाफ या सेक्रेटेरिएट नहीं है, no full fledged staff of its own. बल्कि ये क्या करता है कि इलेक्शन कमीशन के एम्प्लॉइज पे अपनी डिपेंडेंसी रखता है जब भी डिलिमिटेशन का काम होता है, to carry out the long drawn exercise.
Census data for each district, tehsil, gram panchayat is collected and the new boundaries are demarcated, ठीक है ना, new boundaries are demarcated. The exercise can take up to the 5 years, ये लगभग 5 साल लेते हैं। And how has delimitation been different in Jammu and Kashmir? तो ये मैंने आपको बता दिया कि जम्मू एंड कश्मीर में कैसे ये डिफरेंट है, how is it difference, ठीक है ना। सो ये कैसे, इसके बारे में बात करते हैं। So delimitation commission was first constituted for Jammu and Kashmir in 1952, ठीक है ना। ये 1952 में पहली बार ये कॉन्स्टिट्यूट किया गया था। जो डिलिमिटेशन कमीशन है was first constituted in Jammu and Kashmir in 1952, 1952 में। Subsequently they constituted 1963, 1973 and 2002. Jammu Kashmir में has followed a slightly different trajectory than in the rest of the country due to the special status it was accorded in 3 Article 17. अब ये एक अनुच्छेद 370 में जो विशेष परिस्थिति दी गई थी उसके कारण यहाँ की स्थिति थोड़ी सी अलग है, थोड़ी सी डिफरेंट है, ठीक है। While delimitation of Lok Sabha seats in Jammu and Kashmir was governed by the Constitution of India, एक तो आपके पास क्या है, लोकसभा की सीट का जो डिलिमिटेशन होता है वो भारत के संविधान के अंतर्गत होता है, ठीक है ना। जबकि अभी तक हुआ था अर्सवाइल जो स्टेट असेंबली थी उसके लिए जो होता था वो गवर्न हो रहा था किसी जम्मू एंड कश्मीर कॉन्स्टिट्यूशन से, specifically Jammu and Kashmir representation of the peoples act 1957 के माध्यम से। तो दो लॉ यहाँ पे एग्जिस्टिंग थे, इन दोनों में टैंडम क्रिएट करना पड़ेगा। The last time a delimitation, delimitation exercise was conducted in Jammu and Kashmir was under President's rule in 1995 by the retired, uh, Justice K K Gupta's commission. The next exercise was due in 2005, but in 2002 Farooq Abdullah ने सीटों को फ्रीज कर दिया 2026 तक के लिए, ठीक है ना, 2026 तक के लिए उन्होंने फ्रीज कर दिया, ठीक है। चलिए इतनी बातें समझ रहे हैं सभी लोग। Why is this, uh, delimitation so controversial in Jammu and Kashmir? जो delimitation of Jammu and Kashmir है is a politically volatile issue since it is directly related to the representation of Muslim dominated Kashmir and Hindu dominated Jammu in the legislative assembly, ठीक है ना। तो एक तो ये है कि ये पॉलिटिकली वोलेटाइल इशू होगा कि directly related to the representation of Muslim dominated Kashmir and Hindu dominated Jammu में। Political parties which have seeking greater representation for Jammu in the assembly, including the BJP, have argued that phrase enforced in 2002 has led to poor repre-, poorer representation of the Jammu. जो फारूक अब्दुल्ला सरकार की सरकार ने लिया था कि 2026 तक के लिए यहाँ पर सीटों को फ्रीज कर दो 2026 तक के लिए, सरकार ने अभी कही कि नहीं, that is a poorer representation हो रहा है, तो इसको हमें क्या करना होगा, इसको डिफ्रीज करना होगा, डिलिमिटेशन का काम करवाना होगा और चुनाव कंडक्ट करवाना होगा, ठीक है। इतनी बातें हो रही हैं। While the J&K Assembly at any at that time had 87 seats, उस समय जम्मू कश्मीर के पास कितनी सीटें थी, 87 सीट थी, 87 थी, जिसमें 46 जो है कश्मीर से, 37 जम्मू से एंड 4 इन लद्दाख से, 24 वेयर रिजर्व फॉर पीओके, ठीक है, ये सीटें थी यहाँ पे। अकॉर्डिंगली हम देखते हैं जम्मू कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 2019 आया। जम्मू कश्मीर में जो है सो आप देखेंगे जो जम्मू कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट आया, इसमें सीटों की संख्या को बढ़ा दिया गया एंड बिकम कितना 90, ये 90 हो गया post delimitation by 7 seats unaffected by will go up for, ये इफेक्टिव कब होगा, ये 90 सीट जब हमारे यहाँ डिलिमिटेशन का काम हो जाएगा, ठीक है। The concern for several mainstream political parties in the valley has been representation may be increased for Jammu after delimitation size and not Kashmir, thereby Thereby weakening their क्या है इलेक्टोरल फ्यूचर फॉर्चून्स, ठीक है। तो यही कहा जा रहा है, ये आशंका जताई जा रही है कि जो डिलिमिटेशन होगा जिसमें पोस्ट डिलिमिटेशन में जम्मू एंड कश्मीर जो कि हिंदू डोमिनेटेड है, यहाँ पर उनका रिप्रेजेंटेशन बढ़ेगा और वैली के लोगों का कमेगा, ये उनका कहना है। अब ये बातें हुई, एक छोटा सा और पीस ऑफ इंफॉर्मेशन है, ये दूसरी नॉलेज वो खत्म हो गया डिलिमिटेशन का, जो चैलेंजेस है वो सारे। Government of India, government of Mizoram and World Bank ने क्या किया है, साइन किया है एक 32 बिलियन, अ, मिजोरम हेल्थ सिस्टम को लेकर के। इसमें project to improve management capacity and quality health service, यानी कि हेल्थ सर्विस को लेकर के अभी सीधा याद रखिएगा कि वर्ल्ड बैंक के साथ भारत सरकार ने किस स्टेट के लिए जो है सो अभी जो है सो डील साइन किया, that is for government of Mizoram के लिए, दैट्स इट, इससे ज्यादा कुछ भी नहीं है। So it was all about that. ये हमारे पास है, ये सारे कोविड प्रोटोकॉल फॉलो करते रहे, थर्ड वेव की शंकाएं आने लगी हैं, ठीक है। इसके अलावा देखेंगे कि अगर आपको इनअप्रोप्रिएट कहीं भी कंटेंट दिखाई देता है तो आप इसके लिए कंप्लेन कर सकते हैं, रिपोर्ट आप विन भी कर सकते हैं, ठीक है, ये हो गया। इसके अलावा कोई अगर 2 साल का अगर आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेता है या उससे ऊपर का लेता है, सब्सक्रिप्शन लेता है, तो आपके पास वन टू वन बेसिस पे weekly one to one person meeting होगी, ठीक है ना। सो आप जा सकते हैं। जिन लोगों ने अभी तक नहीं लिया subscription, you can take the subscription Pawan ten का। मेरे अभी कई क्लासेस आ रही हैं, 30 जून से कई बैचेस शुरू हो रहे हैं, you can join these batches, right sirs and ma'ams. इसके अलावा अभी आपके पास महा सब्सक्रिप्शन ऑफर अवेलेबल है। अगर आप एक साल का अगर आप प्लान ले रहे हैं तो अभी जून में लिया 2021 में, तो ऐसा नहीं कि जून 2022 में खत्म हो जाएगा, बल्कि ये आपके पास उस साल 2022 में मेंस तक आपको लिए कवर करेगा। तो ये हो गया, इससे 2 ईयर के लिए भी 2023 तक कवर करेगा। समय बहुत कम है, हरी अप कर लीजिए। एंड दूसरा जो मोस्ट इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है वो ये है सर्स एंड मैम्स कि अभी आप देखेंगे कि आपके पास 25% प्लस 35% का ऑफर चल रहा है कॉम्बो के ऊपर में। कॉम्बो के ऊपर, कॉम्बो का मतलब जीएस प्लस ऑप्शनल अगर लेते हैं तो ये आपके लिए जीएस प्लस ऑप्शनल में प्लस पे भी है और आइकॉनिक पे भी है, प्लस और आइकॉनिक दोनों पे आपके पास ये अवेलेबल है, ठीक है ना। अगर मान लेते हैं कि अगर आप जीएस प्लस ऑप्शनल आप जाते हैं प्लस पे, तो आपके पास जो एक साल का फी है वो पवन टेन का कोड अप्लाई करने के बाद लगभग इक्यावन हजार रुपए का पड़ेगा। और जो आइकॉनिक जीएस प्लस ऑप्शनल है जो एक साल का है एक लाख दो हजार रुपए का, ये लगभग चौसठ हजार रुपए का पड़ेगा, चौसठ हजार रुपए का। So there is a lots of benefit of that, आप देख सकते हैं। प्लस आपके पास इतना नहीं, आपको twenty thirty five percent discount तो मिलता ही है, साथ ही साथ एक्सटेंडेड सब्सक्रिप्शन भी मिलता है टिल द मेंस, ठीक है। ये बातें हो गई। इसके अलावा आप लोन के लिए जा सकते हैं, प्रोसेसिंग फीस जीरो है, जीरो इंटरेस्ट रेट है। इसी वीडियो के नीचे लिंक दिया गया है, मेरा कोड डाल दीजिए पवन टेन, Pawan Kumar अप्लाई करके आप डाल सकते हैं, सबमिट कर सकते हैं। साथ ही आपको 20 बुक्स भी आपके पास अवेलेबल है जो पूरे syllabus को कवर करता है, प्रीवियस क्वेश्चन पेपर को कवर करेगा एंड Current अफेयर्स से अपडेटेड भी होगा। आपके पास अपॉर्चुनिटी है कि यहाँ पर पाथ फाइंडर, राइज और वर्ल्ड अफेयर्स के टेस्ट सीरीज को ज्वाइन करें पवन टेन का कोड अप्लाई करके। And the most important aspect is that कि कॉम्बैट आपके पास स्कॉलरशिप का प्रोग्राम चल रहा है, कॉम्बैट स्कॉलरशिप का जो है प्रोग्राम चल रहा है, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं कॉम्बैट स्कॉलरशिप के प्रोग्राम को, and you will have an opportunity to win on Sunday 11 AM combat में कि आप क्या स्कॉलरशिप जीत सकते हैं। प्लस पे अगर आने के लिए अगर आप नहीं कर सकते हैं तो आप एफर्ट डालते रहें, किसके लिए, Unacademy के कॉम्बैट के लिए, यूजिंग माई कोड पवन टेन। इसी वीडियो के नीचे लिंक दिया गया है, इस लिंक के माध्यम से जाएंगे Unacademy कॉम्बैट के लिए, पवन टेन का कोड डालेंगे जो अनलॉक हो जाएगा संडे को टेस्ट दीजिएगा, हर एक संडे को होता है ग्यारह बजे। और ये क्या करेगा, अगर आप उसको विन करते हैं तो आपकी स्कॉलरशिप हंड्रेड परसेंट तक आपको मिल सकती है, प्लस के लिए पचहत्तर परसेंट भी मिल सकता है, फिफ्टी परसेंट भी मिल सकता है, ट्वेंटी फाइव परसेंट भी मिल सकता है, डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आप कैसे परफॉर्म कर रहे हैं, ठीक है। So use this code Pawan ten, ठीक है ना। एंड सिक्सटी क्वेश्चन सिक्सटी मिनट्स होंगे, लाइव टेस्ट ऑन एंड्रॉइड होगा, स्कॉलरशिप विन करें, इंग्लिश और हिंदी दोनों में आपके पास ये सारा का सारा ये कवरेज होगा, right sirs and ma'ams. So it was all about. और ये मेरा टेलीग्राम ग्रुप है, इस टेलीग्राम ग्रुप को जरूर ज्वाइन कर लीजिए मेरे साथ जुड़ने के लिए। और दस बजे अभी हम लोग बात करने वाले हैं Unacademy के ऐप पे, जहां भी बात करेंगे आर्ट एंड कल्चर में, वहां भी जो लोग नए आ रहे हैं तो वहां आप देखेंगे, वहां जाएंगे तो आपको एक अनलॉक कोड कोड मांगेगा, that is called Pawan ten, free of cost है, पूरी तरीके से फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसको आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं using my code Pawan ten. So दस बजे मिलते हैं हम लोग अभी अपने किसके प्रोग्राम में, श्योर शॉट के प्रोग्राम में, ठीक है ना, आर्ट एंड कल्चर के लिए। तो फटाफट आप लोग सब लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। See you guys, till then bye bye, take care everyone, with lots of love and blessings. Have a wonderful day ahead, bye bye, take care everyone.